हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। तो अभी आपके Math-Chem के हो गए हैं चार पेपर कंप्लीट, आज है पांचवा। और इस Math-Chem में पांचवें में अपने टॉपिक्स हैं सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल और ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस। तो इसमें आपके 25 क्वेश्चन वही सिंगल चॉइस करेक्ट हैं और पाँच क्वेश्चन इंटीजर टाइप हैं। तो करते हैं शुरू, पेपर की शुरुआत करते हैं। Myself Devendra Agarwal, team math CLC Sikar से। तो शुरू करते हैं। देखो बेटा क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, the number of roots of the equation tan x plus sec x बराबर two cos x in the interval zero से टू पाई क्लोज इंटरवल। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात क्या दे रखी है अपने को, इक्वेशन दे रखी है और इस इक्वेशन में अपने को समझ में आ रहा है कि सॉल्व करनी है सिंपल सा। तो देखो बेहतरीन तरीका तो क्या होता है, अपना साइन कॉस में चेंज कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा sine upon cos plus one upon cos equal to two cos. मैंने एलसीएम ले लिया इसका, तो क्या आ जाएगा sine cos plus one sine sorry sine plus one equals to क्या लिख दिया मैंने, टू कॉस स्क्वायर, और लिख दिया cos should not be equal to zero. सही है। अब आगे यहाँ पे कॉस स्क्वायर आ रहा है और यहाँ पर साइन आ रहा है, तो क्या करें अपन, कॉस स्क्वायर को चेंज कर लेते हैं साइन स्क्वायर में, वन माइनस साइन स्क्वायर लिख लेते हैं। तो साइन प्लस वन बराबर क्या आ गया, two into one minus sine square. उधर ले चलो तो क्या हो जाएगा, टू साइन स्क्वायर प्लस का हो गया, प्लस का कितना हो गया बोलो साइन, और माइनस का क्या बचेगा वन, बराबर जीरो। इसको फैक्टराइज कर लो, फैक्टराइज करोगे तो क्या आएगा देखो two sine square, two one जा टू, तो प्लस टू साइन एक्स आ जाएगा और माइनस का साइन एक्स आ जाएगा, माइनस वन बराबर जीरो। तो इसके फैक्टराइजेशन क्या क्या हो रहा है, फैक्टर्स आ रहे हैं two sine minus one into sine plus one equals to zero. यहाँ तक बात क्लियर है मेरी। आगे चलते हैं, साइन की दो वैल्यूज आ रही हैं, एक आ रही है वन बाई टू और दूसरी वैल्यू आ रही है माइनस वन। तो साइन एक्स की वैल्यू एक आ रही है वन बाई टू और एक आ रही है माइनस वन। तो अपने को क्या दे रखा है इसमें, इंटरवल दे रखा है। जब इंटरवल दे रखा हो तो आपको जनरल सॉल्यूशन लिखने की जरूरत नहीं है, आप तो सीधे सीधे क्या करो वैसे ही देख लो, जीरो से टू पाई इंटरवल है आपका, तो जीरो से टू पाई इंटरवल में साइन की वैल्यू हाफ किस किस क्वाड्रेंट में होगी, फर्स्ट क्वाड्रेंट में और सेकंड क्वाड्रेंट में। तो पहले और दूसरे क्वाड्रेंट में कैसा रहेगा ये पॉजिटिव, तो वन बाई टू वैल्यू किस किस एंगल की हो जाएगी बताओ मेरे को जरा। एक तो हो जाएगा पाई बाई सिक्स और दूसरा एंगल आ जाएगा pi minus pi by six, तो वो कितना हो जाएगा फाइव पाई बाई सिक्स। तो ये तो दो सॉल्यूशन आ गई। तीसरी बात है ना, ये दो सॉल्यूशन आ गए इसके, किससे, sine equals to one by two से, और माइनस हाफ कहां पर होगा, याद है ना ये दिन जब अपन कहते हैं साइन तो क्या होता है ऊपर प्लस वन और नीचे माइनस वन, दैट is वहां पर तो क्या होता है अपना प्लस पाई बाई टू और यहाँ पे कितना होगा थ्री पाई बाई टू। तो जीरो से टू पाई में क्या होगा थ्री पाई बाई टू और आ जाएगा एक। अब हम आगे चलते हैं, तो ये तीन सॉल्यूशन आ गए, लेकिन यहाँ पे अपन ने कंडीशन लिखी थी कि कॉस की जो वैल्यू है वो जीरो के इक्वल नहीं होनी चाहिए। कॉस की वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं होनी चाहिए, तो इसका मतलब थ्री पाई बाई टू पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि कॉस अपना वाई एक्सिस पे क्या होता है जीरो होता है, तो कॉस थ्री पाई बाई टू कितना रहा होगा जीरो, तो इसका मतलब क्या हो गया इस वैल्यू को इंक्लूड नहीं करेंगे। तो दो वैल्यूज रह गई, कौन कौन सी, पाई बाई सिक्स और फाइव पाई बाई सिक्स। तो अपने आंसर कितने आ रहे हैं इसमें, दो सॉल्यूशन आएंगे। आगे बात समझ में, चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू।
देखो सेकंड क्वेश्चन में क्या कह रहा है आपसे ये, सेकंड क्वेश्चन में कह रहा है number of solution of the trigonometric equation this. इस इक्वेशन के अपने को ट्रिग्नोमेट्रिक सॉल्यूशन निकालने हैं, वही सारी कहानी सब कुछ रिपीट करनी है। तो चलो करते हैं शुरू। तो पहले तो ये बताओ आप मेरे को कॉस स्क्वायर कितना है ये, pi by four into cos x plus sine x, और इसको मैं ले गया उधर तो वन प्लस क्या हो जाएगा ये tan square x plus pi by four tan square x. अब देखो अपने को वन प्लस टेन स्क्वायर को ना आप सेक स्क्वायर मत लिखो, अब आप ये सोचो कि साइन एक्स और कॉस एक्स आपने सबकी रेंज तो पड़ी हुई है कि साइन एक्स की रेंज क्या होती है माइनस वन से प्लस वन, और कॉस एक्स की रेंज भी क्या होती है माइनस वन से प्लस वन। टेन की रेंज होती है क्या, all real number minus infinite से प्लस इन्फिनाइट। तो जो आर एच एस है उसमें क्या है वन प्लस समथिंग, और यहाँ पर क्या है कॉस स्क्वायर। तो कॉस स्क्वायर की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है प्लस वन, और यहाँ पर जो वैल्यू आ रही है वो क्या आ रही है वन प्लस समथिंग, जीरो से इन्फिनाइट। बोलो गलत तो नहीं कह रहा? तो इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ एल एच एस और आर एच एस यदि इक्वल होंगे तो तभी पॉसिबल है जब यहाँ पर तो क्या आ रहा है अपना प्लस वन, तो यहाँ पर भी क्या हो जाए ये जो क्वांटिटी है इसकी मिनिमम वैल्यू क्या हो जाए जीरो। तो इसकी वैल्यू यदि जीरो है, इसकी वैल्यू यदि मैक्स अपन कह सकते हैं इसकी एग्जैक्ट वैल्यू जीरो हो, क्योंकि मैक्सिमम वैल्यू तो इन्फिनाइट हो सकती है बट मिनिमम वैल्यू क्या है इसकी जीरो। तो यदि ये इक्वल टू जीरो होगा तभी ये पॉसिबल है कि एल एच एस बराबर क्या रहेगी आर एच एस। तो अपन को इसका मतलब एक चीज तो ये मिल गई कि इसकी जो वैल्यू वन होगी, और दूसरी बात ये मिल गई कि इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए जीरो। तो चलते हैं आगे थोड़ा सा और, तो इसको मैं रब कर दूं, आ जाओ, इसकी वैल्यू कर दी मैंने इक्वल टू वन। तो बताओ बचा मेरे को कॉस स्क्वायर की वैल्यू वन आ रही है तो कब आती है, आपने पढ़ा हुआ है कॉस की वैल्यू प्लस वन यहां पर होती है और माइनस वन यहां पर होती है। यानी कि मैं बात करूं इवन मल्टीपल ऑफ पाई पे तो क्या होता है प्लस वन होता है कॉस, और ऑड मल्टीपल ऑफ पाई पे क्या होता है माइनस वन होता है। आगे बात समझना है, तो इवन मल्टीपल ऑफ पाई होना चाहिए कौन ये, बट यहाँ पर क्या आ रहा है ये स्क्वायर आ रहा है। स्क्वायर आने का मतलब क्या हो गया कि ये इवन ऑड मल्टीपल हो चाहे इवन मल्टीपल हो, प्लस वन हो चाहे माइनस वन हो, दोनों का स्क्वायर होके क्या हो जाना है प्लस वन। तो इसका मतलब जो अंदर वाला एंगल है that must be equals to क्या लिख सकता हूं बोलो जल्दी से, cos x plus sine x, इसको हम इक्वल टू लिख सकते हैं एन पाई। एन पाई क्यों लिख दिया, चाहे ऑड मल्टीप्लाई चाहे इवन मल्टीप्लाई, प्लस वन आएगा या माइनस वन आएगा, और स्क्वायर होने के बाद क्या हो जाएगा वो प्लस वन। तो इसका जो जनरल सॉल्यूशन है वो क्या आ गया एन पाई। इसको सॉल्व कर लेते हैं थोड़ा सा, पाई से पाई कैंसिल आउट हो गया, तो cos x plus sine x कितना आ गया बताओ, cos x plus sine x आ गया आपका फोर एन। ठीक है, ये इक्वेशन आ गई। अब इसमें एन की वैल्यू क्या लेते हैं अपन, integral value of n, n belongs to क्या होता है इंटीजर, तो एन की वैल्यूज रख लो, आपको यहाँ पर वैल्यूज ऑफ एक्स मिलेंगी। तो शुरुआत करते हैं, तो पहले मैंने रखा इसमें एन की वैल्यू जीरो, तो एन की वैल्यू जीरो रखोगे तो कितना आ जाएगा ये जीरो हो गया। तो यहाँ से क्या बोल सकता हूँ, यहां से मैं कह सकता हूं कि sine x plus cos x बराबर क्या आ गया, जीरो, ठीक है। और इसके आगे मैं अभी आपको बता दूं क्या, जब n की वैल्यू आप वन और माइनस वन रखोगे तो ये वैल्यू क्या होगी, फोर आएगी और माइनस फोर आएगी। समझ में आ रही है बात? N की वैल्यू जब आप वन रखोगे तो वन इंटू फोर कितना हो गया, फोर। तो यहां पर साइन प्लस कॉस की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर। बट अपने को पता है कि साइन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, वन, कॉस की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, वन। तो ये वैल्यू का सम, इन दोनों का सम कभी फोर नहीं हो सकता और ना ही माइनस फोर हो सकता। इसका मतलब क्या हो गया, n की वैल्यू एक ही हो सकती है, that is zero. तो n की वैल्यू कितनी पॉसिबल है, सिर्फ जीरो। तो इसका मतलब sin x plus cos x बराबर zero is only the solution. अब इसको अपन सॉल्व कर लेते हैं। तो बताओ क्या करें, tan x बराबर माइनस वन कैसे लिखा मैंने, cos को उधर ले गया फिर नीचे ले आया तो sin अपॉन cos बन गया ना, सही है ना, कर लोगे इसको तो क्या आ जाएगा, sin इक्वल टू माइनस का cos, cos नीचे आ जाएगा तो sin अपॉन cos क्या बन गया, टेन, और वहां पे क्या बच गया, माइनस का वन। अब tan x tan x बराबर माइनस वन का जनरल सॉल्यूशन बताओ क्या होता है, x बराबर माइनस वन का मतलब कौन सा क्वाड्रेंट हो गया, सेकंड क्वाड्रेंट और फोर्थ क्वाड्रेंट। आ रही है समझ में? तो इसका मतलब मैं एक बार पहले लिख दूं n pi minus pi by four, है ना, समझाता हूं इसको मैं आपको। ये सब याद करने की जरूरत नहीं है आपको, है ना, कभी आपको याद करने की जरूरत नहीं है कि मतलब कौन सा जनरल सॉल्यूशन क्या होता है क्या नहीं होता है। आप नॉर्मल सी बात सोचो, एक ये बताओ मेरे को आप, ये है सेकंड क्वाड्रेंट और ये है फोर्थ क्वाड्रेंट। टेन की वैल्यू माइनस वन लिखनी है अपने को, तो किस किस क्वाड्रेंट में मिलेगी, एक तो सेकंड में और एक फोर्थ में। तो इसमें क्या होता है, ऑड मल्टीपल ऑड पाई होता है, तो ऑड पाई में से आप घटा दो कितना, पाई बाई फोर, तब भी मिल जाएगा, या इवन पाई में से घटा दो पाई बाई फोर, तब भी आपको माइनस वन मिल जाएगा। इसका मतलब क्या हो गया, n pi even multiple of pi minus pi by four या odd multiple of pi pi minus pi by four, किसी में से भी माइनस कर दो क्या मिल जाएगा, पाई बाई फोर, कितना मिल जाएगा, माइनस वन। तो इसका मतलब क्या हो गया, n pi minus pi by four, सीधे लिख दो आप, ठीक है ना। बाकी आपने जनरल सॉल्यूशन तो याद कर रखे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आ रही बात समझ में? तो बताओ यहां से क्या आ गया, x बराबर n pi minus pi by four, बात आ गई समझ में। अब चलते हैं अपन यहाँ पर। अब मैं थोड़ी देर पहले चला रहा था कि ये जो वैल्यू है ये क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए। तो ये वैल्यू जीरो होनी चाहिए, तो अपन इसी के रिगार्डिंग चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो बताओ जरा tan x की वैल्यू माइनस वन रखेंगे अपन यहाँ पर, तो ये कितना आ गया, x plus pi by four आ जाएगा। तो x plus pi by four हो गया, और x की वैल्यू क्या है यहाँ पर, x की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, n pi minus pi by four. तो यहाँ पे मैंने रखा, इसको मैंने रखा n pi minus pi by four plus pi by four into कितना आ गया ये, माइनस वन का स्क्वायर, सही है। तो सॉल्व करो उसको जरा, ये पाई बाई फोर है तो पाई बाई फोर से पाई बाई फोर कट गया, क्या बच गया एन पाई, और टेन एन पाई की वैल्यू क्या होगी, जीरो। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये वैल्यू हमेशा जीरो आएगी। इसका मतलब ये जो कंप्लीट सॉल्यूशन सेट ऑफ आया है इसका एक्स का, ये कंप्लीट वैल्यू सेटिस्फाई कर रही है किसको, tan square of this equal to zero को। तो इसका मतलब ये क्या हो गया इसका फाइनल आंसर, तो n pi minus pi four हो गया। अब यहां से अपन सॉल्यूशन निकाल लेते हैं। क्या कह रहा था वो, माइनस टू पाई से प्लस टू पाई में आपको सॉल्यूशन चाहिए। तो एक काम करो, ये बात समझ में आ गई। सबसे पहले पहले टेन स्क्वायर को उधर लेके गए टेन स्क्वायर जीरो होगा तभी पॉसिबल है कि एलएचएस बराबर क्या हो जाए, आरएचएस, क्योंकि यहाँ पे one plus something positive quantity है या नॉन नेगेटिव कह सकते हो उसको आप, है ना, नॉन नेगेटिव क्वांटिटी को आप ऐड करोगे वन में तो ये वैल्यू क्या आएगी, हमेशा वन या वन से बड़ी आएगी। और ये वैल्यू क्या कह रहा है, ये क्या चला रहा है, ये कह रहा है कि मैक्सिमम वैल्यू वन हो सकती है। इसका मतलब LHS equal to RHS होने के लिए इसको तो होना चाहिए जीरो के इक्वल और इसको होना चाहिए वन के इक्वल। यहां से अपन ने क्या करा, इसको इक्वल टू वन होगा तो अंदर वाली क्वांटिटी क्या होगी, एन पाई, तो उसको इक्वल रख दिया एन पाई के। एन की वैल्यू मैंने जीरो रखी तो मेरे को मिल गया जीरो। वन रखूंगा या माइनस वन रखूंगा तो ये क्या रहेगा, नॉट, क्या रहेगा, not possible. क्यों? क्योंकि प्लस माइनस फोर पॉसिबल नहीं है साइन प्लस कॉस का सम। तो चलें आगे, n pi minus pi by four, इसको सॉल्व कर लेते हैं अपन, ठीक है। एक्स इक्वल टू आ गया n pi minus pi by four, तो इसको सॉल्व कर लो आप। किसमें चाहिए बताओ आपको, माइनस टू पाई से प्लस टू पाई में, तो एक्स की वैल्यू जीरो लोगे तो कितना आ गया, minus pi by four, one लोगे तो कितना आ जाएगा, pi minus pi by four, और टू लोगे तो कितना आएगा, two pi minus pi by four, सही है ना, एन की वैल्यू। अब रखो माइनस वन, एन की वैल्यू माइनस वन लोगे तो कितना आएगा, एक्स की value minus pi minus pi by four, सही है। और टू रखोगे तो क्या आएगा, एक्स की value minus two pi minus pi by four. ओहो, इसका मतलब ये वैल्यू जो है वो क्या हो गई, माइनस टू पाई से छोटी हो गई, और ये वैल्यू क्या है, टू पाई से छोटी है, यस। और अपने को चाहिए माइनस टू पाई से टू पाई के इन बिटवीन, तो कौन कौन से आंसर हो गए, एक तो ये हो जाएगा x pi minus pi by four हो जाएगा, माइनस पाई बाई फोर हो जाएगा और minus pi minus pi by four हो जाएगा, सही है। तो कितने सॉल्यूशन आ रहे हैं, एक दो तीन चार। अच्छा, माइनस टू पाई से प्लस टू पाई कह रहा था ना, बिल्कुल ठीक है। तो आगे अपने कितने सॉल्यूशन, चार। चलें आगे, चलो next question number third. Third में देखो क्या कह रहा है ये, the sum of all possible solutions of the trigonometric equation this. तो सबसे पहली बात तो देखो, इक्वेशन को जब भी सॉल्व करना है ना तो आप थोड़ा सा है ना, थोड़ा सा अपना कॉमन है ना, कॉमन माइंड लगाना है आपको, क्या कि cos two x equals to मैं इसको इधर ले गया तो क्या बन जाएगा ये two plus sin three x by two. एक बात बताओ छोटी सी आप मेरे को कि LHS और RHS equal given है अपने को, और इसमें एक तरफ है cos और एक तरफ है टू प्लस साइन, तो अपने को पता है साइन और cos की रेंज क्या होती है, माइनस वन से प्लस वन होती है, और यहां पर अकेला कौन है, cos x, तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है, प्लस वन, और यहां पर जो आ रहा है वैल्यू वो क्या आ रहा है, two plus something, two plus something और समथिंग में कितना है रेंज इसका, माइनस वन से प्लस वन। तो इसका मतलब ये हो गया कि LHS की मैक्सिमम वैल्यू वन हो सकती है और मिनिमम वैल्यू माइनस वन हो सकती है, और इसकी जो रेंज निकल के आ रही है RHS की वो आ रही है टू माइनस वन, यानी कि वन, वन से लेकर कितना आ जाएगा, टू प्लस वन थ्री, तो वन से थ्री रेंज आ रही है। तो LHS और RHS तभी इक्वल हो सकते हैं जब ये वन हो और ये भी वन हो। तो यानी क्या हो गया, ये वैल्यू तो हो माइनस वन और ये वैल्यू हो प्लस वन, तब इसका मतलब दोनों आर एल एच एस बराबर क्या हो जाएगा, आर एच एस। तो अपन एक काम करते हैं, cos two x को इक्वल करते हैं किसके बोलो, प्लस वन के, और sine three x by two को किसके इक्वल करते हैं, समझ में आ गई बात? बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये कि आप क्या रेंज है ना, रेंज के थ्रू चेक करो पहले तो कि क्या पॉसिबल है, क्योंकि टू प्लस हो रहा है इसका मतलब क्या हो गया, या तो क्या करोगे आप सीधे इसको भी एक्स में चेंज करोगे, इसको भी एक्स में चेंज करोगे, बहुत ज्यादा लेंथी हो जाएगा, है ना। तो अपने सिंपल सा फंडा क्या है कि इसकी रेंज चेक करी माइनस वन से प्लस वन, इसकी रेंज क्या हो सकती है माइनस वन से प्लस वन, टू ऐड करोगे तो हो जाएगा माइनस प्लस वन से three, L H S equal to R S तभी होगा जब दोनों क्या होंगे वन वन। तो बताओ क्या हो जाएगा। अच्छा इसका मतलब ये, ये भी वन होगा, तो इसका मतलब ये तो क्या होना चाहिए तुम्हारा माइनस वन, सही है ना, इसकी वैल्यू माइनस वन होगी तो टू माइनस वन कितना आ जाएगा प्लस वन। तो करें शुरू, बताओ कॉस टू एक्स क्या होना चाहिए बोलो, प्लस वन, और sine three x by two क्या होना चाहिए माइनस वन। क्लियर है बात? तो कर दो फटाफट से। साइन टू एक्स की वैल्यू प्लस वन, तो टू एक्स बराबर कितना जाएगा बताओ, ये टू एन पाई हो गया। Sine two x plus one चाहिए अपने को, तो टू एक्स बराबर क्या होगा टू एन पाई, है ना, इवन मल्टीपल ऑफ पाई, तो एक्स बराबर कितना हो गया एन पाई आ गया। तो यहां से आ रहा है एक्स बराबर एन पाई। अब अपने को इसकी रेंज तो देनी रखी थी, दे रखा था। अच्छा जीरो से कितना चाहिए अपने को टू पाई, टेन पाई, ठीक है। चलो एक तो आ गया एक्स बराबर एन पाई, यहां से क्या आ रहा है जनरल सॉल्यूशन बताओ जरा मेरे को, three x by two equal to कितना आ जाएगा माइनस वन चाहिए, माइनस वन का मतलब क्या हो गया, जनरल सॉल्यूशन क्या लिखूंगा बताओ, रटने की जरूरत नहीं है, मैं बता दूं आपको, रटने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी, है ना, रट्टाफिकेशन की जरूरत नहीं है, सीधे समझो बात को। साइन की वैल्यू माइनस वन कहां पर होगी, यहां होगी नीचे, तो ये वैल्यू कौन सी होती है थ्री पाई बाई टू, तो ये जो है किसका मल्टीपल है बताओ, four n minus one into pi by two, और ऊपर वाला चाहिए होता तो क्या हो जाता four n plus one into pi by two हो जाता। तो फिलहाल क्या चाहिए अपने को, नीचे चाहिए यानी कि माइनस वन चाहिए, तो अपने नीचे वाली चेन ले ली, तो वो क्या हो जाएगा four n minus one into pi by two, तो यहाँ लिख दो four n minus one into pi by two, तो टू से टू कट गया, एक्स बराबर कितना आ गया बताओ four n pi upon three minus pi by three. Clear है बात? तो बस कुछ नहीं करना अपने को, इनके सॉल्यूशन चेक करने हैं कौन से कॉमन सॉल्यूशन है और उन्हीं से अपना क्या है आंसर। तो एक काम करता हूं मैं यहां से हटा दूं इसको, मैं समझ आ गई बात ये वाली। चलो देखो सबसे पहली बात कॉस टू एक्स से क्या मिल रहा है अपने को, एक्स बराबर एन पाई, और उधर उससे मिल रहा है एक्स बराबर four n pi by three minus pi by three, ठीक है। चलो शुरू करो रखना, एन की वैल्यू मैंने जीरो रखी तो कैसा आ गया, नेगेटिव आ गया। एन की वैल्यू जीरो पे क्या आ रहा है, माइनस का पाई बाई थ्री आ रहा है एक्स, ठीक है। तो पॉसिबल नहीं है, not possible, क्योंकि जीरो से चाहिए अपने को बड़ा। बताओ एन की वैल्यू वन रखो, एन की वैल्यू वन रखोगे तो कितना आएगा, ये आ जाएगा फोर है four pi by three minus pi by three, तो कितना आ गया ये पाई आ गया। क्या यहाँ पे पाई पॉसिबल है? बिल्कुल, एन की वैल्यू वन के लिए पाई पॉसिबल है यहाँ पर। क्लियर बात, सही है। चलो एन की वैल्यू टू रखो, एन की वैल्यू टू रखोगे तो कितना आ जाएगा बताओ, टू फोर जा एट, तो कितना हो गया eight pi minus pi by three, तो ये तो क्या है मल्टीपल ऑफ पाई नहीं आ रहा है ना, एन पाई के इक्वल नहीं आ रहा, छोड़ो इसको। एन की वैल्यू थ्री रखो, थ्री रखो तो कितना हो जाएगा बताओ, तीन चौक बारह। एक काम करो आप सीधे सीधे ना इसी में लिख लो है ना, फोर एन माइनस मतलब एलसीएम में रखो इसका, एलसीएम ले लोगे तो क्या आ जाएगा, four n minus pi by three, सही है ना, four n minus one into pi by three, easy रहेगा ना कैलकुलेट करना। तो एन की वैल्यू थ्री रखो, थ्री फोर ट्वेल्व माइनस वन, इलेवन आ गया, eleven upon three is it is not a multiple of three, सही है ना, it is not a multiple of pi, है ना, एन पाई का मल्टीपल में नहीं आएगा ना, आ रही बात समझ मेरी। एन की वैल्यू थ्री रखोगे तो कितना आ रहा है, ग्यारह, ग्यारह पाई बटे तीन, नहीं आ रहा पाई का मल्टीपल में, है ना। उसके बाद फोर रखोगे तो फोर पे आ रहा है क्या, चेक करो, फोर फोर जा सिक्सटीन, सोलह माइनस एक पंद्रह, पंद्रह बटे तीन कितना हो गया पांच, तो ये कितना आ रहा है फाइव पाई, यस ये पॉसिबल है। कब, जब एन के वैल्यू कितने लोगे आप, पांच, तो एन के वैल्यू वन के लिए पॉसिबल है, एन की वैल्यू फाइव के लिए पॉसिबल है। और आगे चलते हैं, फोर के बाद रखो फाइव, पांच चौक बीस, बीस में से एक गया तो उन्नीस, उन्नीस बटे तीन, सॉल्व करके इंटीजर आएगा नहीं आएगा। फिर रखो एन की वैल्यू सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर माइनस वन कितना हो गया ट्वेंटी थ्री, अभी पॉसिबल नहीं है। अब रखो सेवन, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस में से एक गया तो कितना बचा सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन अपॉन थ्री कितना आ गया नाइन पाई, तो इसका मतलब ये भी पॉसिबल है नाइन पाई। कब, जब एन के वैल्यू यहाँ पे कितनी लेंगे अपन, थ्री लेंगे। और आगे चलो, अच्छा नाइन पाई आ गया और यहाँ पे कितना है टेन पाई, इसका मतलब अब आगे रखने की आपको जरूरत नहीं है। तो इनका क्या करना है अपने को, सम ऑफ सॉल्यूशन कह रहा था ये, क्या कह रहा था, sum of all the possible solution. तो sum of all the possible solution कौन कौन से हैं, फाइव पाई, नाइन पाई और दो ही है, और भी कोई था पाई, एक ही रहा पाई, तीन सॉल्यूशन आ रहे थे, तो पाई, फाइव पाई, नाइन पाई, तीनों का सम कितना आ जाएगा बताओ, pi plus five pi plus nine pi, इन तीनों का सम आ रहा है बेटा चौदह और एक पंद्रह, फिफ्टीन पाई आ रहा है। तो सम ऑफ सॉल्यूशन कितना आएगा फिफ्टीन पाई। तो कौन सा ऑप्शन सही है इसका मतलब थर्ड ऑप्शन सही है। करना क्या होता है अपने को सिंपल सा, जब भी दो एक दो है ना, जब भी अपने पास दो इक्वेशन बन गई तो दोनों का जब आपको इंटरसेक्शन लेना है तो आप इजी वाले को सॉल्व कर लो, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या था, x बराबर एन पाई था, एन पाई आ गया था, यहाँ पर क्या था four n minus one into pi by three, यहाँ पे मैंने एन की वैल्यू रख रख के देख ली, जो इसको दोनों को सेटिस्फाई कर रही है बस वो ले ली। तो कौन कौन सी आ रही है, पाई, फाइव पाई और नाइन पाई, तीनों का सम आ रहा है कितना फिफ्टीन पाई। तो कौन सा ऑप्शन सही है, थर्ड ऑप्शन। चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर पर। तो देखो फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, the number of solution of the equation this, आपसे इक्वेशन का सॉल्यूशन पूछ रहा है। तो सबसे पहली बात, सबसे पहली बात ध्यान से देखो, थीटा क्या दे रखा है अपने को, जीरो से पाई बाई टू, इसका मतलब सिंपल सॉल्व करना है और एक बार में जो आंसर आएगा है ना, इसमें कोई जनरल सॉल्यूशन की जरूरत नहीं है, अपने को सीधे आंसर आ जाएगा। तो बताओ पहले तो सॉल्व करना है तो सी एन डी फॉर्मूला लगा लें अपन, तो एक तरीका तो ये है कि इन दोनों में लगा लो आप पहले। तो होता क्या है ना, इन जनरल जब भी अपन यूज करते हैं सी एन डी फॉर्मूला तो अपने को कई बार कंफ्यूजन होता है कि किन दोनों में लगाएं अपन, है ना, C N D formula, sine C plus sine D या sine C minus sine D लगाना है, cos C plus cos D या cos C minus cos D, तो किन दोनों में लगाना है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ी सी प्रैक्टिस होती है। और दूसरी बात यह है कि जरूरी नहीं है पहली बार में आप सही लगाओ, है ना। तो मैंने क्या किया, इसमें लेके चला गया किसको, साइन थ्री थीटा को लेके जा सकता हूँ या फिर साइन थीटा को, किसी को भी ले जाओ आप। लेकिन जब आप लेके जाओगे साइन थ्री थीटा को तो थोड़ा सा लेंथी हो सकता है ना, तो इसलिए मैं अब इसमें क्या लेके जा रहा हूँ, sine seven theta minus sine theta, क्योंकि मेरे को दिख रहा है कि जब मैं इसको इधर लेके जा रहा हूं तो जब सेवन थीटा माइनस थीटा होगा और अपन टू करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री थीटा, तो कॉमन आ जाएगा, इसीलिए मैं साइन थीटा को इधर ले आया। तो बताओ sine C minus sine D क्या होता है, two cos C plus D upon two, तो सात और एक कितना हो गया आठ, एट अपॉन टू कितना हो गया four theta, into cos C plus D by two into sine C minus D by two, तो सात में से थीटा गया तो क्या, सात में से एक गया तो कितना बचा छह थीटा, तो सिक्स थीटा बाई टू, सही है। बोलो sine C minus sine D क्या होता है, two cos C plus D by two और cos sine C minus D by two, तो क्या हो गया cos C plus D by two और sine C minus D by two कर दिया। बोलो कितना आ गया, two cos four theta into sine three theta, और वहां भी क्या है साइन थ्री थीटा बचा था ना, माइनस कर दो इसको इधर ले आओ, sine three theta equal to क्या बच गया जीरो, सही है। साइन थ्री थीटा कॉमन ले लो, काटना नहीं है अपने को, है ना, ये नहीं है दोनों तरफ से काट दिया sine three theta sine three theta, गलत हो जाएगा। जब भी आप कैंसिल आउट करते हो ना दोनों तरफ तो उसमें लॉस ऑफ रूट या लीड ऑफ रूट हो जाता है ना, तो ध्यान रखो उस चीज को, काटना नहीं है अपने को। जब आप ऊपर नीचे कैंसिल आउट करते हो तो, तो उस केस में क्या हो जाता है अपना लीड ऑफ रूट आ जाता है ना, और जब दोनों तरफ से कैंसिल करते हो एलएचएस और आरएचएस तो उसमें लॉस ऑफ रूट है ना, रूट लॉस हो जाते हैं अपने, कम रह जाते हैं ना रूट्स अपने, तो ये चीज अपने को ध्यान रखनी थोड़ी सी। अब बताओ क्या आ गया यहाँ से sine three theta into this equal to zero. अब देखो ये लिखा हुआ है, ये क्वांटिटी है ए, ये क्वांटिटी मान लो बी, तो ए इंटू बी बराबर जीरो लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या हो गया, either A zero either B zero और बोथ जीरो, या तो ए जीरो है या बी जीरो है, या दोनों के दोनों जीरो होंगे, तब इन दोनों का प्रोडक्ट क्या आ जाएगा, हमेशा जीरो आएगा। तो एक काम करते हैं अपन, एक बार ए को जीरो कर देते हैं, दूसरी बार बी को जीरो कर देते हैं। तो पहली बार मैंने कर दिया साइन थ्री थीटा बराबर जीरो कर दिया, ठीक है, और दूसरी बार मैंने क्या लिखा, cos four theta minus one, और आगे कितना है इसके टू, इसको भी जीरो कर दिया, ठीक है। तो यहां से तो क्या आ गया बोलो, थ्री थीटा बराबर क्या आ जाएगा एन पाई, सही है। साइन की वैल्यू जीरो कहां पे होती है, एक्स एक्सिस पर, यानी कि मल्टीपल ऑफ पाई पर, तो एन पाई और थीटा बराबर क्या हो जाएगा एन पाई बाई थ्री। तो ये तो आ गया इसका सॉल्यूशन, किसका, साइन थ्री थीटा बराबर जीरो का। यहां पर आ जाओ, कॉस फोर थीटा बराबर कितना आ जाएगा बताओ, ये प्लस का वन हो गया और नीचे कितना आ जाएगा टू, तो ये हाफ आ गया। तो यहां से क्या आ रहा है साइन थीटा बराबर एन पाई बाई थ्री, तो यहां से जनरल सॉल्यूशन क्या क्या निकल के आएंगे बताओ, जीरो से पाई बाई टू में एन की वैल्यू एक बार आप जीरो रखोगे तो जीरो हो गया, बट जीरो इंक्लूड नहीं है। फिर एन की वैल्यू आप वन रखो, जब वन रखोगे तो कितना आएगा थीटा बराबर बोलो पाई बाई थ्री। क्या पाई बाई थ्री की वैल्यू इसके बीच में लाई कर रही है? बिल्कुल सिक्सटी डिग्री होता है, जीरो से नब्बे डिग्री में लाई करता है सिक्सटी डिग्री। तो ये इसका सॉल्यूशन हो गया। इसका मतलब एन की वैल्यू टू रखोगे तो कितना हो जाएगा टू पाई बाई थ्री हो जाएगा, वो ज्यादा हो जाएगा किससे नाइन्टी डिग्री से, तो उसको रखने की जरूरत नहीं है। तो एक सॉल्यूशन आ गया यहाँ से थीटा बराबर पाई बाई थ्री। अब इसको इसमें एक तो ये आ गया, अब ये देख लो, इसको भी सॉल्व कर लो। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा बताओ, कॉस फोर थीटा बराबर कितना आ रहा है, हाफ आ रहा है। तो बोलो जनरल सॉल्यूशन लिख लें सीधे अपन। तो बताओ जरा मेरे को फटाफट से, कॉस की वैल्यू हाफ किस एंगल पे होती है, सिक्सटी डिग्री पर, यानी कि पाई बाई थ्री पर। तो पाई बाई थ्री पर वैल्यू होती है हाफ किसकी, कॉस की। तो इसका जनरल सॉल्यूशन अपन क्या लिखेंगे बताओ, प्लस हाफ चाहिए आपको, तो प्लस हाफ किस किस क्वाड्रेंट में होता है, या तो फर्स्ट में या फोर्थ में। तो क्या हो जाएगा two n pi plus minus alpha, यानी कि पाई बाई थ्री। आपने याद कर रखे होंगे सारे सारे क्या कि two n pi plus minus alpha cos के केस में, साइन के केस में होता है, साइन थीटा बराबर साइन अल्फा होता है। तो उसका जनरल सॉल्यूशन क्या होता है अपना, n pi plus minus one की पावर एन इंटू अल्फा। ठीक है, यहां पर क्या होता है two n pi plus minus alpha. चलो करते हैं, तो थीटा बराबर कितना आ गया बोलो, थीटा बराबर आ चुका है two n pi upon four plus minus pi by twelve. बोलो गलत तो नहीं कह रहा। अब इसमें रख के देख लें एन की वैल्यू जीरो वन टू थ्री है ना, किस रेंज चाहिए अपने को, जीरो से पाई बाई टू में चाहिए, तो रखो फटाफट से। चलो बताओ एन की वैल्यू जीरो रखेंगे तो कितने सॉल्यूशन आएंगे, एन की वैल्यू आपने रखी जीरो, तो ये तो हो गया जीरो, बचा क्या plus minus pi by twelve, तो एक ही लेना है अपने को प्लस पाई बाई ट्वेल्व, क्यों, क्योंकि अपने को जीरो से पाई बाई टू में चाहिए। तो एन की वैल्यू जीरो पे थीटा की वैल्यू कितनी हो रही है बताओ, पाई बाई ट्वेल्व लेनी है अपने को, ठीक है, माइनस पाई बाई ट्वेल्व नहीं लेनी क्योंकि वो इंटरवल से बाहर चला जाएगा। एन की वैल्यू वन रखो आप, वन रखोगे तो कितना आ जाएगा बताओ, टू पाई बाई फोर यानी कि पाई बाई टू, नब्बे degree plus minus pi by twelve, तो कौन सा वाला ले लेंगे अपन, अपन ले लेंगे pi by two minus pi by twelve वाला। बोलो क्यों, क्योंकि pi by two plus pi by twelve किससे बाहर चला जाएगा, अपना जो इंटरवल है थीटा का रेंज है उससे, ठीक है, तो pi by two minus pi by twelve आ जाएगा, सही है ना, नब्बे माइनस पाई बाई ट्वेल्व बोले तो पंद्रह डिग्री है ना, तो कितना रह जाएगा सेवेंटी फाइव डिग्री है ना, जो भी है। तो ये बात समझ आ गई। तो दो सॉल्यूशन तो यहां से आ रहे हैं और एक सॉल्यूशन यहां से आ रहा है, तो कितने सॉल्यूशन हो गए टोटल बेटा, तीन हो गए। तो इसका आंसर कितना आ गया, इसका मतलब तीन आ गया। बात आ गई समझ में, चलें आगे। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या कह रहा है आपसे, the number of solution of the equation this, equation दे रखी है और सॉल्यूशन फाइंड करने हैं। इंटरवल को गिवन है, क्या गिवन है बताओ, इंटरवल माइनस पाई से हम्म इंटरवल क्या गिवन है, माइनस टू पाई से प्लस टू पाई, ठीक है, करें शुरू। चलो सबसे पहली बात तो आपको ये बीच में ये जो दे रखा है अपने को four tan x by two upon one plus tan square x by two, पहले बता दूं मैं आपको ट्रिग्नोमेट्री में आपके पास सारे सारे आइडेंटिटीज याद होनी चाहिए तभी आपको क्वेश्चन सॉल्व हो पाएगा। तो क्या करोगे बताओ, two tan x by two upon one plus tan square, two tan theta upon one plus tan square theta क्या होता है, साइन टू थीटा। तो क्या बन जाएगा ये बताओ, six sine cos equal to two into क्या बन गया ये बोलो, sine two theta. Sine two theta बोले तो कितना हो गया, साइन एक्स, एंगल का डबल, प्लस में क्या है एक और साइन है अपने पास तो उसको भी लिख दिया साइन एक्स। तो कितना हो गया बताओ, सिक्स साइन कॉस बराबर कितना हो गया, थ्री साइन, साइन को थ्री साइन को इधर ले आओ तो थ्री साइन तो कॉमन आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा बताओ, टू कॉस माइनस वन बराबर जीरो। अब बताओ क्या करें आगे, दोनों को अलग अलग जीरो कर दें, एक तो थ्री साइन की वैल्यू जीरो होगी कॉमा दूसरा टू कॉस माइनस वन की वैल्यू जीरो होगी। तो क्या क्या सॉल्यूशन आ गया बताओ, यहां से साइन थीटा की वैल्यू एक तो जीरो आ गई, या साइन एक्स बोल दो एक ही बात है ना, साइन एक्स की वैल्यू जीरो आ गई और यहां से कॉस एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बताओ, हाफ। अब आपको पता है आगे क्या करना है, क्या करेंगे बताओ, साइन एक्स की वैल्यू यदि जीरो है तो एक्स बराबर कितना लिखना पड़ेगा बोलो, एन पाई है ना, एक्स एक्सेस पे क्या होता है साइन जीरो होता है तो n into pi, any multiple of pi है ना, ऑड पाई हो चाहे इवन पाई हो, इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ पाई कह सकते हो है ना। तो यहां पर क्या आ गया एक्स बराबर बताओ, कॉस एक्स की वैल्यू हाफ कहां पर होती है, पाई बाई थ्री पर, तो क्या हो जाएगा two n pi plus minus pi by three. लिख लिया दोनों का जनरल जनरल सॉल्यूशन। तो बताओ क्या हो जाएगा, x बराबर यहाँ पर एन पाई है, यहाँ x बराबर two n pi plus minus pi by three है, और इंटरवल क्या लेना है अपने को, माइनस टू पाई से प्लस टू पाई। कर लोगे सॉल्व इसको वैसे तो आप, बाकी मैं बता देता हूँ आपको एक बार पूरा कंप्लीट, हटा दूं ये तो है ना। देखो x बराबर एन पाई से तो क्या आ गया बताओ, क्या क्या सॉल्यूशन आ जाएंगे, zero, x equal to n pi से निकाल रहा हूं मैं, ठीक है, zero plus minus pi plus minus two pi और प्लस माइनस कुछ नहीं, प्लस माइनस कुछ नहीं, ठीक है ना, टू पाई मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू। चलो सेकंड वाला ले लो, x बराबर two n pi plus minus pi by three, बोलो n की वैल्यू रखें पहले क्या, जीरो, तो जीरो पे कितना आएगा, x बराबर क्या आ जाएगा बोलो, जीरो पर x की वैल्यू जीरो रखोगे तो कितना आ गया, plus minus pi by three. Second number n की वैल्यू वन पुट करा आपने, वन पुट करोगे तो कितना हो जाएगा, two pi plus minus pi by three, और माइनस वन रखेंगे तो कितना आ जाएगा बताओ, माइनस वन रखोगे तो माइनस का two pi plus minus pi by three. अब एक बार चेक कर लेते हैं, है ना, तो बताओ plus minus two pi by three आ रहा है क्या इस इंटरवल में, माइनस टू पाई से प्लस टू पाई में बिल्कुल आ रहा है, तो यानी कि ये दोनों चल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें बताओ कौन सा वाला आ जाएगा इस इंटरवल में, टू पाई प्लस करेंगे तो इसका मतलब एंगल टू पाई से बड़ा हो गया, तो प्लस वाला अपने को नहीं लेना है।
प्लस वाला नहीं लेना है। माइनस वाला चल जाएगा क्या? माइनस वाला चल जाएगा। टू पाई में से घटाओगे आप तो एंगल टू पाई से छोटा हो जाएगा, तो ये वाला चल जाएगा प्लस वाला। चलो आगे, माइनस टू पाई प्लस करेंगे तो चल जाएगा, माइनस टू पाई में प्लस होगी कोई क्वांटिटी तो एंगल बड़ा हो जाएगा ना, तो इस इंटरवल में अंदर आ जाएगा, लेकिन माइनस वाला नहीं चलेगा। बात आ गई समझ में? तो कौन कौन से एंगल आ रहे हैं यहां से बताओ जरा, लिख लेते हैं अपन। Plus minus pi by three आ रहा है और two pi minus pi by three और minus two pi plus pi by three. तो टोटल कितने हैं यहां से? एक दो तीन चार, चार सॉल्यूशन यहां से आ रहे हैं। और पहले कहां कितने सॉल्यूशन आ रहे थे अपने? पहले सॉल्यूशन आ रहे थे अपने एन पाई से, एक दो तीन चार पांच, तो पांच यहां से और चार यहां से, कितने हो गए टोटल? नौ। लेकिन अब मेरी बात सुनो, जब भी आप ऐसे सिंप्लीफाई करते हो तो पहले जो पहला क्वेश्चन होता है ना, प्रीवियस क्वेश्चन, जो ओरिजिनल क्वेश्चन होता है अपना, उसको बड़े ध्यान से देखो आप। यहां पर क्या लिखा हुआ है? One plus tan square x by two. तो tan square x by two किसमें आ रहा है यहां पर? ये डिनोमिनेटर में आ रहा है नीचे, तो इसका मतलब ये वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए, या फिर not define तो नहीं हो रहा कहीं टेन, क्योंकि टेन की वैल्यू जब 90 डिग्री एंगल होता है तो कहां जाता है? इन्फिनाइट को अप्रोच करता है या माइनस इन्फिनाइट को अप्रोच करता है। तो यहां पर ये जो वैल्यू है कब इन्फिनाइट जा रही है बताओ? जब एक्स की वैल्यू क्या रही होगी यहाँ पे? प्लस माइनस पाई है ना, जब प्लस माइनस पाई रहेगा तो क्या हो जाएगा, ये इन्फिनाइट जा रहा है क्योंकि टेन पाई बाई टू बन गया। तो यहाँ पर इसका मतलब कौन सा वाला नहीं पॉसिबल है बताओ? Plus minus pi, plus minus pi नहीं लेना है, ध्यान रखना। तो जीरो हो गया, प्लस माइनस टू पाई चल जाएगा, बाकी में कोई दिक्कत नहीं है। तो टोटल सॉल्यूशन कितने हो गए बताओ? एक और दो कितने हो गए? तीन। तीन के बाद चार पांच छह और ये सात। तो टोटल नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितने आ रहे हैं अपने? सात आ रहे हैं। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसका मतलब ऑप्शन नंबर सेवन। बात आ गई समझ में? चलें आगे, चलो ध्यान रखो ये चीज है ना, टेन अपना not defined होता है कहां पर? पाई बाई टू के मल्टीपल पर, ठीक है। चलो next question number six. Question number six में क्या कह रहा है ये देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहा है ये आपसे number of solutions of the x satisfying the equation this. एक अपने को समीकरण दे रखी है और इसके क्या कह रहा है, हलों की संख्या निकालनी है जो x संतुष्ट करता है जिनके लिए ना। तो हलों की संख्या निकालने के लिए, नंबर ऑफ सॉल्यूशन निकालने के लिए क्या करा जाए बताओ? इंटरवल दिखा है जीरो छोटा सा, क्या जीरो से टू पाई। तो पहली बात तो ये, जब भी एक्सपोनेंशियल फंक्शन आ रहा है यानी कि चरघातांकी फलन, तो क्या करो आप पहले ये देखो कि दोनों का बेस सेम बना सकता हूं क्या मैं, तो दोनों का बेस सेम बना लो पहले। तो बेस सेम बनाओगे तो क्या हो जाएगा बताओ, इसको ले लें, बताओ यहाँ पे ये क्या हो रहा है, टू का स्क्वायर है और टू की पावर क्या है four sine square, equal to में क्या है टू की पावर सिक्स साइन एक्स, सही है। अब बेस सेम है तो पावर्स क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी, तो पावर्स ऐड हो जाएंगी तो कितना हो जाएगा two plus four sine square और इक्वल टू में कितना हो गया सिक्स साइन। दोनों तरफ बेस सेम था तो मैंने पावर को इक्वेट कर दिया, इक्वल कर दिया। अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं, यहां से कितना हो गया फोर साइन स्क्वायर, इसको इधर ले आओ, माइनस का सिक्स साइन प्लस का टू बराबर जीरो। बात समझ में आ रही है यहां तक? अब आगे चलो, अब ये बताओ टू से डिवाइड कर दो, टू कॉमन ले लो सब में से, तो कितना बचेगा two sine square minus three sine plus one equals to zero. तो इसको मैं फैक्टराइज करूंगा तो क्या आ रहा है जरा देखना, फैक्टराइज करोगे तो ये आ जाएगा two sine minus one into sine plus one या sine minus one, minus one आ जाएगा ना, क्योंकि माइनस माइनस प्लस वन। तो ये आ गया टू साइन स्क्वायर माइनस का थ्री साइन प्लस का वन, बिल्कुल सही है, ये माइनस है, ठीक है। तो ये क्या आ गया आपका फैक्टराइजेशन हो गया इसका। अब इसको इक्वेट कर लेते हैं अपन जीरो के, तो क्या आ जाएगा बताओ, दो वैल्यू जाएंगी अपने पास, एक तो साइन की वैल्यू आएगी वन अपॉइंट टू और एक साइन की वैल्यू आएगी वन। क्लियर है बात? तो साइन की वैल्यू वन और वन बाई टू। तो बताओ जरा साइन की वैल्यू हाफ चाहिए मेरे को, तो इंटरवल क्या दे रखा है मेरे को एक्स का, जीरो से टू पाई। तो जीरो से टू पाई इंटरवल में दो जगह साइन की वैल्यू हाफ आएगी, फर्स्ट क्वाड्रेंट और सेकंड क्वाड्रेंट, यानी कि एक तो पाई बाई सिक्स और एक अपना फाइव पाई बाई सिक्स। बात आ रही है समझ में? फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या होगा अपना pi by six thirty degree पर, और सेकंड क्वाड्रेंट में अपन क्या लेते हैं एंगल पाई माइनस अल्फा, यानी कि pi minus pi by six. इतना आपको आना चाहिए, है ना, इतना आपको आना चाहिए। ये कितना हो जाएगा फाइव पाई बाई सिक्स। तो दो एंगल आ गए यहाँ से। अब साइन की वैल्यू हाफ किस वन किस पर होगी, जब एक्स की वैल्यू क्या लोगे आप पाई बाई टू। तो यहाँ से तीन सॉल्यूशन आ रहे हैं, क्या क्या, pi by six, five pi by six और पाई बाई टू। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका मतलब, more than two solutions, option number four is correct. चलें आगे थोड़ा सा, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं अपन, इस सेवेंथ पर। तो सेवेंथ क्वेश्चन में कह रहा है आपसे the number of values of theta between zero से पाई। जीरो और पाई के बीच में अपने को नंबर ऑफ वैल्यूज निकालनी है थीटा की, जो सेटिस्फाई करते हैं किसको, इस इक्वेशन को, है ना। सिंपल सा है, कुछ नहीं करना अपने को। जब भी बाई क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ रही है तो बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्या करो आप, साइन स्क्वायर थीटा को मान लो थोड़ी देर के लिए टी, मान सकते हैं, कोई मानने में क्या दिक्कत है, मैथ में तो आप मानते ही अपन, है ना, सब कुछ मानते हैं। तो अपन ने क्या मान लिया, साइन स्क्वायर थीटा को टी। तो जैसे ही आपने टी माना तो it will become an quadratic equation in t. T में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, और क्या बन गई है, t square minus two t plus minus one, सही है। अब बताओ क्या करेंगे, तो टी की वैल्यू निकालनी है तो क्या करें, फैक्टराइज तो हो नहीं रहा, तो क्या करोगे बताओ, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, तो minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, तो कितना आ जाएगा ये two plus minus under root eight upon two. Simplify कर लो, क्या आ गया one plus minus root two. तो टी की वैल्यू आ रही है अपनी one plus minus root two, और टी कौन था अपना, टी था अपना साइन स्क्वायर थीटा। तो साइन स्क्वायर थीटा बराबर आ रहा है, साइन स्क्वायर थीटा बोल दो या हाँ थीटा ही है, ठीक है। तो थीटा बराबर कितना आ गया one plus minus root two. अब देखो जरा ध्यान से, थोड़ी देर पहले मैं बोल रहा था आपसे क्या कि जब भी बातें करेगा साइन की कॉस की है ना, तो आपको रेंज के बारे में बात करनी है। रेंज मतलब साइन की रेंज क्या होती है अपनी माइनस वन से plus one, sine square theta की रेंज क्या होगी जीरो से वन, तो जीरो से वन रेंज होगी। तो ये जो वैल्यू है क्या ये आ रही है जीरो से वन में, चेक करो। वन प्लस रूट टू क्या हो जाएगा, वन प्लस रूट टू हो जाएगा अपना ग्रेटर देन वन, और वन माइनस रूट टू क्या हो जाएगा बोलो, लेस देन जीरो।
लेकिन ये वैल्यू साइन थीटा की नहीं है, किसकी आ रही है, साइन स्क्वायर थीटा की। तो साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू नेगेटिव तो हो ही नहीं सकती, इसका मतलब ना तो ये पॉसिबल है और ना ही ये पॉसिबल है। तो नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितने आएंगे, इसका मतलब जीरो आएंगे। क्या आएंगे, जीरो। ठीक है, तो कोई सॉल्यूशन नहीं होगा इसका, मानों की संख्या क्या होगी, शून्य। चलें आगे, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट्थ पर देखो क्या कह रहा है, the general solution of the equation this. इसका जनरल सॉल्यूशन निकालना है अपने को। क्या करोगे बताओ, सबसे पहले इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले ये देखो आरएचएस में क्या देखा है आपको, one by root two minimum, minimum किसका, इसका। तो क्वाड्रेटिक का मिनिमम कैसे निकालते हो आपको याद होगा। मिनिमम निकालने के लिए मेरे को जो Best तरीका लगता है वो ये लगता है, आप परफेक्ट स्क्वायर बना लें। क्या बना लें, परफेक्ट स्क्वायर। तो आपसे पूछा जा रहा है मिनिमम ऑफ किसका, one by root two into इसका, और ये क्वाड्रेटिक का बहुत ही प्यार से ना, बहुत ही प्यार मोहब्बत से क्या बना सकते हो उसका परफेक्ट स्क्वायर। क्या बन गया, ए माइनस थ्री का होल स्क्वायर माइनस नौ और प्लस टेन, ये आ गया। बोलो कितना बन गया, मिनिमम ऑफ किसका, one by root two a minus three का होल स्क्वायर, कितना बचा, प्लस का वन बचा, तो प्लस वन का मतलब हो गया वन बाई रूट टू हो गया। ठीक है, अब मेरे को एक बात बताओ, रूट टू से मल्टीप्लाई कर दिया मैंने ना, डिवाइड कर दिया मतलब। अब बताओ मेरे को आप, मिनिमम मेरे को इसका चाहिए, तो ये तो क्या है परफेक्ट स्क्वायर, तो इसकी वैल्यू तो क्या होगी हमेशा greater than equal to zero. तो इसकी मिनिमम वैल्यू होगी, ये जब मिनिमम होगा तब ये पूरा मिनिमम होगा, तो ये मिनिमम कहां होगा जब ए की वैल्यू कितनी रखोगे आप इसमें, थ्री। तो ए की वैल्यू आपने रख दी मान लो थ्री, तो ए की वैल्यू थ्री रखते ही क्या हो जाएगा ये जीरो, क्या बचेगा सिर्फ वन बाई रूट टू। तो इसका जो मिनिमम है किसका, इस पूरे का जो मिनिमम है वो कितना आ गया, वन बाई रूट टू आ गया। और ये चिल्ला चिल्ला के क्या कह रहा था आपने से इधर, ये जो वैल्यू है किसकी है, साइन माइनस कॉस की। हो गया क्वेश्चन खत्म, बस अब तो कर लोगे आगे सॉल्व, कैसे बताओ। अब इसको सॉल्व करना है आपको, तो सिंपल सी बात है, जब भी sine A plus sine B sine plus minus cos आ रहा है, साइन प्लस माइनस कॉस आ रहा है, तो उसको आप क्या करो, रूट टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो, तो कन्वर्ट हो जाएगा ये आपका किसमें, sine A plus minus B या cos A plus minus B में, जिसमें आप चाहो उसमें कन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है, तो जैसा कि मतलब आपको याद होगा ना, A sine x plus B cos x, इसको मैं यदि क्या कर दूं, मल्टीप्लाई डिवाइड कर दूं किससे, जो कोफिशिएंट्स हैं उनके स्क्वायर के सम के अंडर रूट से, तो it will become sine A plus B और sine A minus B form. याद आ रहा है नहीं आ रहा? याद आना चाहिए, नहीं आ रहा है तो आना चाहिए ना। तो इसको क्या करें अपन बताओ, रूट टू से डिवाइड और रूट टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं दोनों तरफ, है ना। तो मैंने क्या की दिया, मैंने दोनों तरफ वन बाई रूट टू से मल्टीप्लाई कर दिया। अब बताओ ये क्या बन गया, ध्यान से देखो, यहाँ साइन आ रहा है तो इसके साथ मैं लिख देता हूँ कॉस, है ना, तो इसको लिख देते हैं पूरा अच्छे से, sine theta cos 45 degree minus cos theta sine 45 degree, सही है, इक्वल्स टू वन बाई two. समझ गए ना, ये 45 डिग्री और फाइव बाई फोर है ना, एक ही बात है, तो पाई बाई फोर है ये। तो sine A cos B minus cos A sine B क्या होता है, साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है, तो ये कन्वर्ट हो चुका है साइन ए माइनस बी में, तो साइन पहले आ रहा है ना थीटा, तो थीटा माइनस कितना आ गया बोलो पाई बाई फोर बराबर में कितना आ गया वन बाई टू। सॉल्व कर लो, साइन का जनरल सॉल्यूशन कैसे मिलता है बोलो, n pi plus minus one की पावर एन और लीस्ट एंगल क्या बन जाएगा pi by six, alpha pi by six. Pi by four को इधर ले आओगे तो क्या बन जाएगा n pi plus pi by four plus में ये, तो कौन सा ऑप्शन सही है चेक कर लो, n pi plus pi by four, option number one is correct. बात आ गई समझ में? इस तरीके से करेंगे। जब भी a sine x plus b cos x की फॉर्म बन रही है plus minus b cos x, तो आप क्या करो उसको डिवाइड और मल्टीप्लाई कर दो किससे, under root of a square plus b square से। बात आ गई समझ में यहां तक? चलें आगे, चलो question number nine. Yes, question number nine में क्या कह रहा है ये, let theta belongs to this interval zero से चार pi, satisfying the equation this if sum of values of theta is k pi. तो क्वेश्चन पढ़ा हमने अच्छे से है ना, क्वेश्चन पढ़ा और क्वेश्चन को देखा तो उसमें लिखा हुआ है तीन एक्सप्रेशन का जो प्रोडक्ट है ना, तीन प्रोडक्ट इक्वल है सिक्स के। तो मेरे को ये पता है कि साइन की जो रेंज होती है वो होती है माइनस वन से प्लस वन, है ना। देख रहे हो क्वेश्चन लेंदी नहीं है, क्वेश्चन क्या है ट्रिकी है सारे, है ना, आप इनको अच्छे से करें। सबसे पहली बात तो मेरे को ये समझ में आ रहा है इसमें कि sine this, this and this, तीन चीजों का प्रोडक्ट जो है वो सिक्स के इक्वल है, तो कंपैरिजन से काम चल सकता है ना, कंपेयर करके काम चल सकता है। तो सिक्स के आप फैक्टर्स कर लो, क्या हो गए one into two into three. आपने थोड़ी सी भी यदि मेहनत करोगे ना, प्रैक्टिस करोगे आप, तो आपको ये देख के समझ आ जाएगा, अच्छा हाँ ये तीन का प्रोडक्ट बराबर है सिक्स के, तो सिक्स को फैक्टराइज कर लेते हैं एक बार, क्या आ जाएगा one into two into three आ गया, तो one into two into three equal आ रहा है किसके, इसके। तो एक बात बताओ, यहाँ पे तीन नंबर्स का मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ पे तीन नंबर्स का मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इन दोनों को यदि कंपेयर करूं मैं तो क्या समझ में आ रहा है मेरे को यहाँ पर, देखो ध्यान से आप, यहाँ पर वैल्यू कितनी है टू, यहाँ वैल्यू कितनी है थ्री, यहाँ वैल्यू कितनी है फोर, तो इन सब में से एक एक माइनस कर दोगे आप तीनों में से, तो one into two into three आ जाएगा, नहीं आ जाएगा बताओ सोच के आप। यदि इसमें साइन थीटा की वैल्यू यदि माइनस वन से बड़ी हुई ना, जीरो भी कर दी मैंने, तो यहाँ पे फोर आ जाएगा, यहाँ जीरो हो गया, यहाँ जीरो हो गया, तो two into three into four कभी इक्वल हो सकता है क्या सिक्स के, नहीं आ सकता। तो दोनों साइड मैंने कंपेयर किया तो मेरे को ये समझ में आ गई बात कि ये तब पॉसिबल है जब साइन थीटा की वैल्यू क्या हो माइनस वन, और साइन थीटा की वैल्यू यदि माइनस वन होगी तो थीटा क्या हो जाएगा अपना four n minus one into pi by two. अभी बताया था मैंने क्वेश्चन पहले वाले क्वेश्चन में आपसे, है ना आपको, तो four n minus one into pi by two आ गया। अब बताओ क्या पूछ रहा था ये आपसे, sum of values of theta. अच्छा इंटरवल दे रखा है जीरो से चार पाई, तो बताओ जीरो से फोर पाई में कौन कौन सी वैल्यू जाएंगी। आप वैसे भी निकाल सकते हो बिना लिखे जनरल सॉल्यूशन, ठीक है ना, आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हो कि माइनस वन वैल्यू कहां पर होती है, माइनस वन वैल्यू कहां पर होती है। तो देखो आप ध्यान से, ये मैंने बनाया क्वाड्रेंट सिस्टम, और इसमें मेरे को वैल्यू चाहिए माइनस वन, तो एक तो यहाँ पे आ गया ये three pi by two, zero से फोर पाई, तो एक चक्कर लगाया मैंने जीरो से लेकर टू पाई तक, तो एक वैल्यू मिल गई। फिर अगेन एक और चक्कर लगाया टू पाई से लेके फोर पाई तक, तो एक और वैल्यू मिलेगी, और कितना मिलेगी बोलो, सेवन पाई बाई टू। ये आपको याद होना चाहिए थोड़ा थोड़ा, है ना। थ्री पाई बाई टू, ऊपर कौन जाएगा फाइव पाई बाई टू, फिर सेवन पाई बाई टू, फिर नाइन पाई बाई टू, फिर इलेवन पाई बाई टू, ऐसे चलता है, ठीक है ना। तो इसकी दो वैल्यू आ गई थ्री पाई बाई टू और seven pi by two in the interval zero से फोर पाई। तो दोनों को सम करो, कितना आ जाएगा, three pi by two plus seven pi by two, कितना हो गया बोलो, टेन पाई बाई टू, कितना हो गया फाइव पाई, कितना आ जाएगा फाइव पाई आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या आ गया आंसर अपना, के की वैल्यू कितनी आ रही है पांच, तो ऑप्शन नंबर सेकंड सही है। क्लियर है बात यहां तक, चलें आगे। चलो हाँ भाई देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है, the number of solution of the equation this. तो पहली बात तो ये हो गई कि अपने को इक्वेशन दे रखी है, सॉल्व करना है, सिंप्लीफाई करना है, जीरो से फोर पाई इंटरवल में सॉल्यूशन निकालने हैं। तो पहले एक काम करा जाए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें। क्रॉस मल्टीप्लाई करते समय ये ध्यान रखना है आपको कि जब आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हो तो क्या होगा, देखो एक तो हो गया cos x plus tan into cos क्या बन जाएगा साइन एक्स। तो कॉमा लगा क्या लिखना पड़ेगा अपने को कि cos x को कट जो किया है आपने, तो cos x should not be equal to zero. आगे बात समझ में। अब चलते हैं आगे। दूसरी बात, tan x की वैल्यू माइनस वन भी नहीं होनी चाहिए ना, नहीं तो क्या हो जाएगा इन्फिनाइट जाएगा वो। क्या करा जाए बताओ, दो केस बना लेते हैं, मॉडुलस दे रखा है तो एक बार sin x जब क्या है greater than equal to zero, और दूसरा केस जब sin x क्या है लेस देन जीरो, ठीक है। तो केस वन sin x क्या है पॉजिटिव, तो बताओ क्या क्या रह जाए, मॉडुलस कैसा खुलेगा पॉजिटिव, तो साइन बराबर क्या बचा कॉस प्लस साइन, साइन से साइन कट गया, क्या आ गया कॉस बराबर जीरो आ गया। लेकिन चिल्ला चिल्ला कर थोड़ी देर पहले कह रहे थे कि कॉस एक्स, कॉस एक्स की वैल्यू नेगेटिव जीरो नहीं हो सकती, तो इसका मतलब रिजेक्ट नहीं हो सकता, पॉसिबल नहीं है, नॉट पॉसिबल. इसीलिए जब भी आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हो ना, इस बातों का ध्यान रखें आप, जिससे आपको दिक्कत नहीं आए, ठीक है। आगे चलें नेक्स्ट, साइन एक्स यदि नेगेटिव है तो क्या होगा, देखो ध्यान से, साइन एक्स यदि नेगेटिव है तो कैसा खुलेगा मोड नेगेटिव, तो माइनस का साइन खुल गया, इक्वल टू में क्या आ गया कॉस प्लस साइन, साइन को इधर ले आओ तो कितना हो गया ये बोलो माइनस का टू साइन बराबर कॉस, तो यहां से क्या आ गया बोलो टेन एक्स बराबर माइनस का हाफ। गलत तो नहीं कह रहा मैं, देखो आप ध्यान से, टेन एक्स की वैल्यू कैसी आ गई माइनस हाफ, सही है ना, कॉस तो नीचे आ गया और टू नीचे चला गया वहां पर माइनस टू, तो क्या आ जाएगा टेन एक्स बराबर माइनस हाफ। टेन एक्स की वैल्यू माइनस हाफ, इसका मतलब कौन कौन से क्वाड्रेंट में हो सकती है, या तो फोर्थ में या सेकंड में। चलो बना लेते हैं, या तो सेकंड क्वाड्रेंट में होगा या फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा। अब छोटी सी बात ये बताओ मेरे को आप, जो आपने केस लिया था वो क्या लिया था कि साइन एक्स क्या होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए। साइन एक्स नेगेटिव किस किस क्वाड्रेंट में होता है, एक तो थर्ड में होता है और एक फोर्थ में होता है। तो साइन एक्स भी नेगेटिव होना चाहिए इसका मतलब, और टेन एक्स भी नेगेटिव होना चाहिए। तो कौन सा क्वाड्रेंट लेना पड़ेगा आपको, सिर्फ फोर्थ क्वाड्रेंट लेना पड़ेगा। तो इसका मतलब अपने को जो बातें करनी है वो किसकी करनी है, सिर्फ और सिर्फ फोर्थ क्वाड्रेंट की। तो अब मेरे को ये बताओ आप टेन एक्स की वैल्यू माइनस हाफ किस क्वाड्रेंट में अपन ले सकते हैं, फोर्थ क्वाड्रेंट में। फोर्थ क्वाड्रेंट कितनी बार आएगा, जीरो से फोर पाई इंटरवल में दो ही बार आएगा। जब एक चक्कर लगाएंगे अपन जीरो से टू पाई तो एक बार आ जाएगा, फिर टू पाई से फोर पाई चक्कर लगाओगे तो फिर एक बार आ जाएगा। तो टोटल नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितने आएंगे, इसका मतलब दो आएंगे। तो नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितने हो गए इसके, टू होंगे। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, देखो क्या करना है। Number of roots of the equation this one. अच्छा ठीक है, तो पहली बात तो ये हो गई कि नंबर ऑफ रूट्स निकालने हैं आपको। तो ये जो दे रखा है ना, ये जो दे रखा है क्या, sine square x minus pi by four upon cos two x, ये जो फ्रैक्शन है काफी इंपॉर्टेंट है ना, आपने ये पढ़ा होगा, क्या पढ़ा होगा देखो, साइन स्क्वायर थीटा मान लूं इसको मैं थोड़ी देर के लिए, तो साइन स्क्वायर थीटा को अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, one minus cos two theta upon two लिख सकते हैं, और नीचे क्या आया था इसके, कॉस टू एक्स। पहले मैं इसको सिंप्लीफाई कर रहा हूं आराम से, है ना, पहले अपन इसको सिंप्लीफाई कर रहे हैं फिर क्वेश्चन पे चलेंगे, ठीक है। अब बताओ कितना हो गया ये, वन माइनस कितना बन गया ये, one minus cos two x into two का मल्टीप्लाई इसमें हो गया, तो कितना बन गया cos two x minus pi by two. बोलो गलत तो नहीं कह रहा, अपॉन में क्या चला गया टू कॉस एक्स, सही है। अब ध्यान से देखो ये क्या है, इवन फंक्शन है कॉस, तो cos pi by two minus theta लिखो चाहे theta minus pi by two लिखो, एक ही बात है। तो sine cos pi by two minus two x क्या बन जाएगा, साइन एक्स, तो ये बन गया one minus sine two x upon two cos two x. Clear होगी बात। अब इसको आप क्या करो, चेंज कर लो, किसको, डिनोमिनेटर को, किसमें लिख लो बताओ, इसको लिख लो आप cos square minus sine square. तो ऊपर क्या है one minus sine two x, जब भी आपको दिखे one plus minus sine two x, किस क्या चेंज कर लो आप उसको, sine x plus cos x या sine x minus cos x का होल स्क्वायर बन जाएगा वो। अब जैसा कि मैं देख पा रहा हूं नीचे क्या बन रहा है, cos square minus sine square, तो इसको अपन लिख सकते हैं सीधे सीधे क्या, कॉस माइनस साइन का होल स्क्वायर करके देखो open, a square plus b square तो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, sine square plus cos square, और फिर आएगा माइनस का टू ए बी, तो माइनस का to sine x cos x क्या बन जाएगा, साइन टू एक्स। तो क्लियर हो गई होगी ये वाली बात। अब चलो आगे, तो एक तो कैंसिल हो जाएगा इससे, ये नीचे वाले को चेंज करना पड़ेगा, किसमें चेंज करोगे बताओ, नीचे वाले को चेंज करना पड़ेगा, चलो इसको रहने दो अभी, है ना, एक बार और लिख दूं, कॉस माइनस साइन का होल स्क्वायर और नीचे आ गया two into cos plus sine into cos minus sine. अब समझ गए, एक साइन माइनस कॉस से साइन माइनस कॉस काट दिया, अब क्या बचेगा बताओ, ये बच गया आपका, इसको यहां ले आओ, देखो ये बन गया आपका cos minus sine upon two into cos plus sine, ठीक है। ऊपर नीचे डिवाइड कर दो आप किससे, कॉस से, तो क्या बन जाएगा ये, ये बन जाएगा हाफ इंटू क्या बन जाएगा one minus tan x upon one plus tan x, और one minus tan x upon one plus tan x होता है आपका क्या पता है, tan pi by four minus theta, यानी कि tan pi four minus x. तो ये बन गया आपका कुल मिला के half tan pi by four minus x. तो कुल मिला के ये जो मैंने कहानी आपको बताई है ये आप याद भी रख सकते हो सीधे कि साइन स्क्वायर थीटा अपॉन में दे रखा है कॉस टू एक्स, है ना, इस तरीके से फॉर्म में दे रखा है। तो किसमें कन्वर्ट कर लेते हैं अपन इसको, tan pi by four minus x या tan x minus pi by four में कन्वर्ट हो जाता है वो, ठीक है। तो ये किसमें कन्वर्ट हो गया आगे बताओ, half tan pi by four minus x में। और यहाँ पर भी क्या देखा है टेन, अच्छा यहाँ पर क्या देखा है देखो ध्यान से, x minus pi by four, और यहाँ क्या है pi by four minus x. तो ऐसा करो ना आप इसमें से माइनस साइन कॉमन ले लो अंदर से, समझ गए बात को, क्योंकि टेन ऑफ माइनस थीटा क्या होता है माइनस टेन थीटा, तो माइनस साइन बाहर ले आओ, तो क्या बन जाएगा ये कुल मिला के, ये बन जाएगा आपका हाफ माइनस साइन बाहर आ गया tan x minus pi by four, clear, ये बन गया। तो अब आपके सामने जो लिखा हुआ है मैंने समझा की बात, अब इसको आप ध्यान से देखो, इसकी जगह मैं रिप्लेस करने वाला हूं वो क्या, minus half tan x minus pi four, ये रिप्लेस करूंगा यहां पर, तो मैं इसको बता दूं, चलो इसको मैं रिप्लेस कर रहा हूं किससे, टू की पावर तो आ गया आपका tan x minus pi by four minus two into, अच्छा जीरो पॉइंट टू फाइव क्या होता है पता है ना, वन बाई फोर होता है। अच्छा इसको मैं चेंज कर देता हूं minus half tan x minus pi by four में, है ना, क्यों माइनस साइन कॉमन लिया, क्योंकि ये पहले वाला भी x minus pi by four में है इसलिए, इक्वल टू जीरो, सही है। अब वन अपॉन फोर को क्या लिख दो आप, टू की पावर माइनस टू और माइनस टू को इसमें मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या बन गया बताओ, टू की power tan x minus pi by four minus two into two की पावर क्या बन गई बोलो, tan x minus pi by four plus one बराबर जीरो, ये बन गई। अब बताओ ये भी टू की पावर, ये भी टू की पावर सेम है, यहाँ माइनस ट्वाइस है कोफिशिएंट, तो क्या बचेगा माइनस का वन बच जाएगा, तो माइनस टू की पावर कितनी बच गई tan x minus pi by four. इसको अब आराम से आप सॉल्व कर सकते हो, बताओ नहीं कर सकते, इक्वल टू में क्या चला गया माइनस वन, माइनस माइनस काट दो तो क्या बच गया प्लस वन, तो क्या बन जाएगा ये आपका कुल मिला के, ये आ गया टू की power tan x minus pi by four बराबर वन। तो इसको क्या लिख दोगे आप, टू की पावर जीरो, तो this equal to zero. तो क्या आ गया, tan x minus pi by four बराबर जीरो। और ये कब पॉसिबल है, जब x minus pi by four क्या हो बोलो, एन पाई के इक्वल हो। तो क्या आ गया x बराबर n pi plus pi by four. समझो क्वेश्चन को अच्छे समझो जल्दी से, समझो आगे बात नहीं आ गई, देखो रुक के समझो अच्छे से। X की वैल्यू आ चुकी है n pi plus pi by four और x की वैल्यू आ गई n pi plus pi by four. अब ये आपसे क्या पूछ रहा था बताओ, नंबर ऑफ रूट्स। अब देखना ध्यान से, यहां पे डिनोमिनेटर में क्या आ रहा था, cos 2x। तो डिनोमिनेटर में यदि cos 2x आ रहा है तो आपको बहुत चीजों को ध्यान रखना होता है। क्या, पहली बात तो ये कि cos 2x की वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब 2x should not be multiple of pi by two. बोलो गलत तो नहीं कह रहा, नहीं होना चाहिए। तो अब इसको रख के देख लो, कहीं ऐसा नहीं है पाई बाई टू बन रहा हो। तो n pi plus pi by four को आप जब यहाँ 2x की जगह पुट करोगे तो क्या हो, x की जगह पुट करोगे तो क्या बन जाएगा, cos बताओ टू इंटू this, तो क्या हो जाएगा two n pi plus pi by two बन जाएगा। इसका मतलब ये क्या बन गया आपका, not defined. क्या बन गया, not defined, क्योंकि इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी अभी जीरो और डिनोमिनेटर में जीरो नहीं होना चाहिए, है ना। तो बात समझ आ गई, तो इसका मतलब ये पॉसिबल नहीं है, तो इसका क्या होगा, नो सॉल्यूशन, जीरो सॉल्यूशन, है ना। क्या आएंगे, नंबर ऑफ सॉल्यूशन जीरो आएंगे। चलें आगे, चलो चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है, number of integral values of a for which the equation this one equal to this has a real root. ये इक्वेशन एक रियल रूट रखती है, उसके लिए number of integral values of a निकालनी है आपको। तो बताओ क्या करा जाए, पहली बात तो ए को अकेला कर लेते हैं और साइन अपने साइन में अपन क्या बना लेते हैं, इक्वेशन। तो यहां पर है cos 2x, क्या लिखा जाए बताओ, one minus two sine square x plus में कितना है three sine square x plus में क्या है फोर साइन एक्स प्लस में हो गया थ्री, बराबर में बच गया ए। तो ए की वैल्यू निकाल लेंगे अपन जो भी होगी। करो इसको सिंप्लीफाई, ये टू और ये प्लस का थ्री, तो कितना बच गया one minus sine square plus में फोर साइन प्लस का थ्री बराबर ए। तो यहां से आ रहा है मेरे ख्याल से, ऐसा करो माइनस से मल्टीप्लाई कर दो पूरे को, सही है ना। अच्छा ये प्लस का बचा था क्या, फिर ठीक है कोई बात नहीं। अब क्या बच गया बताओ, sine square plus four sine plus four, ओहो बहुत ही क्यूट सा फॉर्म बन गया, क्या a square plus b square plus two a b बन गया। तो क्या बन जाएगा ये साइन प्लस टू का होल स्क्वायर इक्वल टू में क्या आ गया, ए आ गया। तो ए की वैल्यू आ रही है आपकी साइन प्लस टू का होल स्क्वायर। अब आपसे कह रहा था ए की इंटीग्रल वैल्यूज क्या क्या पॉसिबल हैं, तो कर लेते हैं। तो पहले तो ये बताओ साइन, तो ए की रेंज क्या आ जाएगी बताओ जरा मेरे को सोच के आप, क्योंकि अपने को number of integral values of a निकालनी है, तो ए की अपन रेंज निकाल लेते हैं, उस रेंज में देख लेंगे कितने इंटीजर आ रहे हैं। चलो तो बताओ जरा मेरे को साइन की रेंज क्या होती है, माइनस वन से प्लस वन, तो ए की रेंज क्या आ जाएगी, ए बिलोंग करेगा माइनस वन से प्लस वन plus two का होल स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं है। तो कितना आ गया, ए बिलोंग्स टू आ गया माइनस वन प्लस टू कितना हो जाएगा वन, और वन प्लस टू कितना हो जाएगा थ्री, तो क्लोज इंटरवल में इसका स्क्वायर, तो ए बिलोंग्स टू कितना आ गया बोलो, वन का स्क्वायर वन, थ्री का स्क्वायर नाइन, तो ए बिलोंग्स टू क्या आ गया वन से नाइन, तो इंटीग्रल वैल्यूज क्या क्या आएंगी one two three four five six seven eight nine, तो कितनी इंटीग्रल वैल्यूज होगी इसका मतलब नाइन, तो इसके सॉल्यूशन कितने आ गए नाइन आ जाएंगे, सही है। एक इंटीग्रल वैल्यू चाहिए थी ना अपने को, चलें आगे। चलो क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहना चाह रहा है देखो, the number of values of x in the interval zero से pi satisfying this equation. Simple है क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं, आराम से कर सकते हो, मेहनत करो थोड़ी सी। देखो cos टू एक्स है, cos x है, तो ये cos है, इसको चेंज कर लेते हैं किसमें, cos में। फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है, two cos square minus one, clear होगी बात, minus ten cos x plus seven बराबर जीरो आ गया, ठीक है। क्या हो जाएगा ये six cos square minus three minus का टेन कॉस प्लस का सेवन इक्वल टू जीरो, ठीक है। क्या आ गया सिक्स कॉस स्क्वायर माइनस का टेन कॉस प्लस का फोर बराबर जीरो, टू से डिवाइड कर देते हैं तो टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, टू टू जा फोर, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। इसको फैक्टराइज करना है तो थ्री टू जा सिक्स हो रहा है, तो सेम फैक्टर्स हो गए थ्री और टू, फैक्टराइज कर लेंगे आराम से, है ना। बाकी ये फैक्टराइजेशन आपको सीधे करना है डायरेक्ट, है ना, ये तो मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। Three cos minus one into कितना आ गया, three x minus two into कितना आ गया, कॉस माइनस वन। तो दो वैल्यू आ रही है कॉस की, एक तो आ रही है टू अपॉन थ्री और एक आ रही है प्लस वन, सही है। कॉस की दो वैल्यू आ रही है, एक टू बाई थ्री और एक प्लस वन। तो अब मेरे को बताओ जरा क्या चाहिए था आपको, जीरो से पाई में चाहिए सॉल्यूशन, तो जीरो से पाई का मतलब कितना हो गया बताओ, जीरो से लेके पाई यानी कि हाफ राउंड, आधा चक्कर। तो दोनों वैल्यू कैसी हैं, पॉजिटिव है, तो वन वैल्यू कहां होगी कॉस की, जीरो पर होगी, तो एक तो आंसर यहां से मिलेगा। टू बाई थ्री कितनी बार होगा, एक ही बार होगा वो भी, है ना, टू बाई थ्री, तो वो भी एक ही बार मिलेगा। तो इसका मतलब कितना हो गया नंबर ऑफ सॉल्यूशन, दो आएंगे। कितने आएंगे नंबर ऑफ सॉल्यूशन बेटा, दो आएंगे, जीरो से पाई इंटरवल में, ठीक है। यदि जीरो पे ओपन इंटरवल लगा देता तो इसमें क्या आ जाता, जीरो सॉल्यूशन आ जाता इसके। क्यों, क्योंकि कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, और जीरो यहाँ इंक्लूड नहीं होता तो उसके इसमें आंसर जीरो हो जाता फिर इसका, ठीक है। चलें आगे, तो दो सॉल्यूशन आ गए इसके, नहीं जीरो क्यों होता, तब एक हो जाता है ना, ये रह जाता सिर्फ टू अपॉन थ्री। चलें आगे, चलो next question number, question number fifteen, fourteen, the most general solution of the equation this one. इस इक्वेशन का अपने को मोस्ट जनरल सॉल्यूशन बताना है, वही जनरल निकालना है सॉल्यूशन, है ना। तो करो, बताओ सेक स्क्वायर को क्या लिख लोगे, one plus tan square x equals to क्या आ गया, root two into one minus टेन स्क्वायर एक्स, टेन को टेन के पास ले आओ तो क्या बन जाएगा बताओ, टेन स्क्वायर एक्स प्लस हो जाएगा root two, tan square x equal to में क्या रह जाएगा रूट टू और माइनस में हो जाएगा वन, सही है। इसके बाद टेन स्क्वायर एक्स तो कॉमन ले लो और जो कॉमन लेने के बाद बचेगा वन प्लस रूट टू उसको नीचे ले जाओ, तो root two minus one upon में क्या बचेगा रूट टू प्लस वन, क्या हो जाएगा ऊपर रूट टू माइनस वन का होल स्क्वायर और नीचे कितना बचेगा वन। क्या कर दिया बोलो, रैशनलाइज, परिमेयकरण, है ना। तो टेन स्क्वायर एक्स की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है रूट टू माइनस वन का होल स्क्वायर। तो आपको पता है root two minus one value किसकी होती है टेन में, पाई बाई साढ़े बाईस डिग्री की, साढ़े बाईस बोले तो कितना हो गया पाई बाई फोर का हाफ यानी कि पाई बाई एट, सही है। तो क्या आ जाएगा आंसर सीधे अपना एक्स बराबर n pi plus minus pi by eight, सीधे लिख लोगे ना, या वैसे कर लो आप सीधे, टेन एक्स बराबर क्या हो जाएगा plus minus under root two minus one, और फिर फर्स्ट क्वाड्रेंट भी होगा, सेकंड भी होगा, थर्ड भी होगा, फोर्थ भी होगा, तो क्या आ जाएगा n pi plus minus pi by eight, तो सही है। तो कौन सा ऑप्शन आ रहा है, ऑप्शन नंबर थर्ड आ जाएगा, है ना। सिंपल था क्वेश्चन ये वाला, कोई दिक्कत नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कह रहा है, the number of ordered pair pairs a comma x satisfying the equation this one. तो देखो पहली बात तो x का इंटरवल दे रखा है माइनस पाई से प्लस पाई ओपन इंटरवल में, और ये जो इक्वेशन दे रखी है इसमें ऑर्डर्ड पेयर पूछ रहा है किसके, ए और एक्स के, है ना। तो एक काम करते हैं, पहले तो थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो sec square a plus two minus into x plus a square minus one है। तो ये बताओ मेरे को आप, हम्म, मैं ये चाह रहा हूं इसमें पहले तो देखो एक काम करते हैं, या तो सेक स्क्वायर इसको मान लो थीटा, तो sec square theta minus one क्या बन जाएगा बोलो, टेन स्क्वायर थीटा बन जाएगा। तो टेन स्क्वायर क्या बन गया a plus two into x और प्लस में क्या है ए स्क्वायर बराबर में क्या है जीरो। तो यहां से क्या आ गया सॉल्व होके tan square a plus two into x equal to में क्या आ गया माइनस का ए स्क्वायर आ गया। ओहो ये तो बड़ी दिक्कत हो गई। एल एच एस कैसी है non negative, R H S में ये कैसा है नॉन नेगेटिव, लेकिन आगे साइन कैसा लगा हुआ है माइनस का। तो क्या ये आर एल एच एस बराबर आर एच एस कभी हो सकती है? हो सकती है, सिर्फ एक केस में जब ए की वैल्यू क्या हो जाए यहाँ पर जीरो, तब ये पॉसिबल है कि एल एच एस बराबर क्या आ जाए आर एच एस, क्योंकि परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है हमेशा नॉन नेगेटिव होता है, तो इसकी वैल्यू कभी नेगेटिव आ नहीं सकती। तो ये कब पॉसिबल है जब ए की वैल्यू क्या हो जीरो। तो ए की वैल्यू जीरो कर दो आप, तो ए की वैल्यू मैंने कर दी जीरो, तो क्या मिल जाएगा टेन स्क्वायर बोलो जीरो प्लस टू टू, तो टेन स्क्वायर टू एक्स बराबर क्या आ गया जीरो आ गया, और टेन स्क्वायर टू एक्स बराबर जीरो आ रहा है तो टू एक्स बराबर क्या आ जाएगा बोलो एन पाई, बोलो आ गया ना। टेन जीरो कहां पर होता है एक्स एक्सिस पर, तो मल्टीपल ऑफ पाई पर जीरो होगा, तो एन पाई, तो एक्स बराबर क्या आ गया बोलो एन पाई बाई टू आ गया, एक्स बराबर आ चुका है अपना एन पाई बाई टू। तो अब अपने से इंटरवल क्या कह रहा था वो माइनस पाई से प्लस पाई, तो बताओ जरा मेरे को एन की वैल्यू रखना शुरू करो। चलो एक्स की वैल्यू पहले आपने रखी जीरो, तो जीरो पे कितना आ जाएगा एक्स बराबर जीरो ही आ गया एक्स बराबर, एन की वैल्यू वन रखो तो एक्स बराबर कितना आ रहा है pi by two, x n बराबर माइनस वन रखोगे तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा माइनस पाई बाई टू, और जब आप प्लस माइनस टू रखोगे तो टू से टू कट जाएगा और क्या दे देगा, प्लस माइनस पाई, जो कि इंटरवल में इंक्लूड नहीं है। ये आप ध्यान से करें क्वेश्चन को, ठीक है। तो क्या वैल्यू आ रही है, एक जीरो आ गई, एक पाई बाई टू और एक माइनस पाई बाई टू। तो कर लोगे कितने पेयर बन गए, तीन। कितने पेयर बनेंगे, तीन। ए कॉमा एक्स के तीन पेयर बनेंगे, zero comma this this and this, तीन पेयर बन रहे हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका मतलब थर्ड होगा। चलें आगे, चलो next. Yes, in triangle ABC if sin A upon C sin B plus sin B upon C plus sin C upon B बराबर है इसके, then the value of angle A is क्या होगी। सबसे पहली बात, आपको जो गिवन है उसमें साइन गिवन है ना, तो और दूसरी साइड में क्या है, सारी सारी साइड्स हैं, तो अपने को पता है साइन रूल की हेल्प से अपन क्या कर सकते हैं, सारे एंगल्स को कन्वर्ट कर सकते हैं किसमें, साइड की फॉर्म में। ये जो एसओटी चैप्टर है आपका सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल, इसमें आपको फॉर्मूले याद होने चाहिए जिससे कि आप क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी सॉल्व कर पाए, ठीक है ना। बाकी क्वेश्चन बहुत ज्यादा टफ नहीं होगा, लेकिन आपको फॉर्मूले याद हैं तो आप बहुत ही जल्दी आंसर निकाल पा रहे हो, ठीक है ना। ये समझ के चलो पहली बात। तो क्या दे रखा है अपने को, दिस, ये क्वेश्चन दे रखी है अपने को, एंगल ए निकालना है, तो इसका मतलब एंगल ए का मतलब हो गया साइड ए मिल जाए तो एंगल ए आ जाएगा, है ना, ऐसे समझो। तो एक काम करते हैं, पहले तो यहाँ साइड है सारी सारी, तो इनको भी साइड में चेंज कर लो, क्या बन जाएगा बताओ। ये तो पता ही है आपको, sine A upon A equal to sine B upon B equal to sine C upon C equal to K, या फिर A upon sine A equal to B upon sine B equal to C upon sine B बराबर टू आर, है ना, याद है ना, टू आर मतलब आर बोले तो सरकम रेडियस, है ना। चलो करें शुरू, चलो तो लिख लें इसको, इसको लिख लिया मैंने K A upon K B into C plus K B upon C plus K C upon B equals to में क्या आ जाएगा बताओ, A upon A B plus B upon A C plus A upon B C. अच्छा ये चीज समझ नहीं आई क्या, आगे समझ में, ये मैंने वहां से लिख दिया है ना, sine A upon A, A upon sine A बोलते हो या साइन ए अपॉन ए बोलते हैं ना, रेशियो लेना है आपको तो बस इसको के मान लिया तो साइन ए की जगह क्या जाएगा, के इंटू ए आ जाएगा ए के, सही है। चलो तो अब क्या करें बताओ, ये तो के से के कट गया, तो क्या बच गया ए अपॉन बी सी, तो ए अपॉन बी सी बच गया, और यहाँ पे भी क्या है ए अपॉन बी सी है, इसका मतलब ये जो लिखा हुआ है ए अपॉन बी सी ये इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो ये दोनों तो हो गए कैंसिल आउट, क्या बच गया अपने पास बताओ, ये बच गया, तो इसमें से कॉमन ले लो, क्या कॉमन आ रहा है बोलो, के कॉमन ले लिया, अंदर क्या बचेगा this into this plus this into this, तो क्या आ जाएगा B square plus C square, और नीचे क्या आ जाएगा बी सी। क्या कॉमन आ रहा है बोलो, एलसीएम ले लें ए बी सी, तो क्या बच गया इसमें सी बच गया, ठीक है। ए अपॉन ए बी गलत लिख दिया ए सी तो कट रहा है, कुछ गलत हो गया शायद, है ना, बी अपॉन ए सी है यहाँ पर, ए अपॉन ए सी है ये, है ना, ये सी है और वो बी है, अब सही है ना। तो बताओ ए बी सी एलसीएम ले लिया तो यहाँ पे सी बचेगा, तो सी का मल्टीप्लाई करेंगे तो सी स्क्वायर और यहाँ पर क्या आ रहा है बी स्क्वायर। अब ए बी सी क्या है, साइड्स हैं तो जीरो तो होंगी नहीं, तो कट कर दो दोनों साइड से, क्या बच गया अपने पास, ये बच गया, बी सी भी कट हो रहा है तो बी सी को भी कट कर दो, तो क्या बच गया अपने पास, के बराबर वन अपॉन ए। तो यहाँ से क्या आ गया, ए के बराबर, ए के बराबर वन आ गया, और ए इंटू के को क्या लिख दोगे दोबारा से आप, ए इंटू के को लिख दोगे साइन ए, तो साइन ए की वैल्यू आ रही है वन, तो साइन ए की वैल्यू यदि वन आ रही है तो अपन क्या कह सकते हैं बोलो, एंगल ए कितने डिग्री रहा होगा, नाइन्टी डिग्री, क्या रहा होगा, नाइन्टी डिग्री। तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। बात आ रही है समझ में, अपन ने कुछ नहीं किया, बेसिक जो साइन रूल पढ़ाया अपने फिजिक्स में पढ़ाया साइन रूल है ना, तो बस साइन रूल का यूज किया है, बाकी कुछ भी नहीं किया मैंने। बात आ गई समझ में, कर लोगे, चलें आगे, चलो question number seventeen, inside the unit circle S बराबर ये, तो एक काम करते हैं, सबसे पहले बताओ क्या करा जाए। देखो ध्यान से पढ़ो क्वेश्चन को, तीन स्मॉलर सर्किल हैं जिनका सबका रेडियस इक्वल है और कितना है ए, और जो बड़ा वाला सर्किल है ना उसका रेडियस तो कितना था, वन यूनिट था, है ना, और सबके सब क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को टच कर रहे हैं और एस को भी टच कर रहे हैं। तो आपको ना ये तो समझ में आएगी बात कि सर्किल कुछ बनने वाला है जो, वो कैसा बनने वाला है, ऐसे, एक दो तीन, तीनों कैसे हैं, आइडेंटिकल हैं, ठीक है ना, ये समझ के चलें कि तीनों आइडेंटिकल हैं और तीनों का रेडियस क्या है ए, और अब तीनों के तीनों एक दूसरे को टच कर रहे हैं और बड़े वाले सर्किल को भी टच कर रहे हैं, इंटरनली करेंगे, सीधी सी बात है ना। तो आप ध्यान से देखो इनको, ये कुछ ऐसे बनेगा नहीं बनेगा ट्रायंगल, कैसे ट्रायंगल बन गया, समझ में आ गई ना बात। ये रेडियस ए, ये रेडियस ए, ये रेडियस ए, ये रेडियस ए, ये रेडियस ए और ये भी रेडियस ए, तो ट्रायंगल कैसा बनेगा, इक्विलेटरल। कैसा ट्रायंगल बनेगा, इक्विलेटरल। चलो अब एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, आपको ए निकालना है बहुत ही आसानी से, है ना, बहुत ही आसानी से, समझो मेरी बात को। मैंने क्या किया, इनकी कॉमन टेंजेंट ड्रॉ कर ली, सही है। अब ये बताओ मेरे को आप, मैं इसको यदि C1 से ज्वाइन कर दूं, ये C1, ये C2 और ये C3, मैंने इस पॉइंट P को C1 join कर दिया, और ये अपने को पता है कि यदि यहां पर ये एंगल 90 डिग्री है, यदि ये एंगल यहां पर 90 डिग्री है, तो ये लाइन कहां से पास होगी, सेंटर ऑफ सर्किल से पास होगी, और इन तीनों की जो कॉमन टेंजेंट है वो कहां से पास हो रही होंगी, पक्का सेंटर से पास हो रही होंगी, ये आपने पढ़ा हुआ है पैरा सर्किल में, है ना, कॉमन टेंजेंट टू सर्कल। अब एक बात बताओ मेरे को आप, ये जो बड़े वाले सर्किल का सेंटर हो गया, इसको सी मान लेते हैं, चलो कैपिटल सी है ना, कैपिटल सी मान लिया, ये इस पॉइंट को मान लो आप पी, तो मेरे को ये बताओ सी से लेकर पी तक की, यानी कि सीपी की लेंथ कितनी होगी, कैपिटल रेडियस होगा नहीं होगा वन, बोलो गलत तो नहीं कह रहा, कैपिटल रेडियस के बराबर हो गई है ना वन। अच्छा, और मेरे को ये बताओ आप, ये डिस्टेंस कितनी होगी, सी वन पी कितनी होगी, ये ए होगी नहीं होगी, ये भी बिल्कुल ए होगी। तो मैं आपसे पूछूं सी सी वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? रिपीट कर रहा हूं मैं बात को, ध्यान से सुनना। ये जो डिस्टेंस है सी पी, सी से लेकर पी तक की, वो डिस्टेंस कितनी है? रेडियस ऑफ बड़ा वाला सर्किल कितना हो गया? वन यूनिट। और ये जो रेडियस है वो कितनी है? स्मॉल ए। तो ये कितनी बच जाएगी? वन माइनस ए बचेगी। बात आ गई समझ में? अच्छा, इसको पॉइंट को नाम दे दिया मैंने क्यू। तो मैं आपसे पूछूं सी वन क्यू कितना है, तो वो इक्वल टू रेडियस है, कौन सा? छोटा वाला सर्किल, ये हो गई ए। और ये बताओ यदि ये टेंजेंट है और ये सेंटर से ज्वाइन करने वाली लाइन है तो ये एंगल कितना हो गया? 90 डिग्री। अब मैं बात कर रहा हूं इन ट्राइंगल कौन कौन सा, देखना ध्यान से, C one Q C, C one Q C, इस राइट एंगल ट्राइंगल में ये एंगल पूछना चाह रहा हूं मैं आपसे कितना होगा, तो कितना होगा बताओ सोच के। कैसा ट्राइंगल था ये? इक्विलेटरल। तो ये एंगल पूरा कितना हो गया? 60 डिग्री। तो इसका हाफ कितना बचेगा ये एंगल? ये एंगल बच जाएगा बेटा 30 डिग्री। तो ये एंगल आ गया यदि 30 डिग्री, तो इसकी हेल्प से अपन क्या निकाल सकते हैं अब? ए की वैल्यू निकाल सकते हैं। कैसे? ये एंगल 30 डिग्री है तो बताओ जरा इस ट्रायंगल में कॉस 30 डिग्री की वैल्यू कितनी होगी? बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। बेस कितना है अपना? C Q, C one Q, sorry C one Q, और हाइपोटेन्यूज क्या हो जाएगी? सी वन सी, हाइपोटेन्यूज हो जाएगी सी वन सी, सही है। तो यहां पे कितना आ गया ये अपना C one Q, C one Q कितना हो जाएगा बोलो? सी वन क्यू कितना हो जाएगा? सी वन क्यू ये हो जाएगा ए, और सी वन सी कितना हो जाएगा? वन माइनस ए। और ये कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी होती है आपको पता है? रूट थ्री बाई टू। तो कितना आ गया सॉल्व करो, a upon one minus a, तो ये वैल्यू आ गई root three minus root three a equals to two a. इसको सॉल्व कर लो तो ए की वैल्यू आ जाएगी आपके पास। अब ये तो सॉल्व करने की जरूरत है नहीं इतने, है ना, कर लोगे ना इतना तो काम। टू प्लस रूट थ्री आ गया नीचे, है ना, रेशनलाइज कर दो, आंसर आ जाएगा। कितना आ जाएगा? फोर माइनस थ्री तो हो गया वन, तो root three into two minus root three आ रहा है, ऑप्शन नंबर सेकंड आएगा। समझो अच्छे से क्वेश्चन को, करो, देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर एटीन में। देखो, in a triangle ABC with usual notations if angle A equal to 50 degree, angle B बराबर 15 डिग्री और एंगल सी बराबर 110 डिग्री, और आपसे पूछ रहा है ये then the value of C square minus A square. तो एक बात बताओ मेरे को आप, C square minus A square पूछ रहा है और एंगल दे रखे हैं, तो इसका मतलब ये तो समझ में आ गया कि साइन रूल की हेल्प से क्या करना है, इनको चेंज करना है एंगल के टर्म में। तो साइन रूल क्या कहता है मेरे से, सी की जगह मैं लिख सकता हूं के साइन सी, तो क्या हो जाएगा K square sine square C minus K square sine square A. समझ में आ गई होगी बात। मैंने A upon sine A equal to B upon sine B, equal to C upon sine C, इसको मान लिया के, ठीक है ना, साइन रूल में। तो क्या हो जाएगा, K sine A, K sine B, K sine C. तो क्या हो गया, के साइन सी और के साइन ए, के स्क्वायर आप कॉमन ले लो, अंदर क्या बचेगा बताओ, sine square C minus sine square A. तो sine square C minus sine square A में फॉर्मूला क्या बन जाएगा बताओ, sine square A minus sine square B होता है sine sine A plus B into sine A minus B. तो क्या हो जाएगा, sine C plus A into sine C minus A. Clear हो गई होगी बात, है ना। ट्रिग्नोमेट्री जो फॉर्मूले हैं, है ना, वो अच्छे से याद रखना है आपको। तो साइन सी प्लस ए कितना हो गया बताओ, सी प्लस ए, ए और सी का सम कितना हो जाएगा, पचपन और एक सौ दस, एक सौ पैंसठ। तो कितना हो गया साइन 165 डिग्री। अब अगला वाला बताओ, सी माइनस ए करेंगे तो 110 माइनस पचपन, आधा हो गया सीधे, तो पचपन रह गया। अब बताओ ये क्या है, के स्क्वायर साइन एक सौ पैंसठ डिग्री, साइन एक सौ पैंसठ डिग्री। देखो साइन जो पचपन डिग्री है, अब मेरे को जो ऑप्शंस दे रखे हैं वो क्या दे रखे हैं, two A B, A B, A B, A B. तो ए मतलब अपने को साइड्स में दोबारा से चेंज करना है इसको, तो क्या हो जाएगा बताओ, एक के में इसको दे दूं तो के साइन फिफ्टी फाइव बन गया, और साइन फिफ्टी फाइव डिग्री किसकी वैल्यू है बताओ, ए की है, तो इसको तो मैं लिखता हूं साइन ए, क्या लिख सकता हूं इसको मैं, साइन ए। और ये बताओ एक सौ पैंसठ डिग्री को आप यदि एक्यूट एंगल बनाना चाहते हो, जीरो से नाइनटी के बीच में लेके आना चाहते हो, तो क्या मैं इसको ये लिख सकता हूं साइन एक सौ अस्सी माइनस पंद्रह डिग्री लिख सकते हैं। तो साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा क्या बन गया, साइन थीटा बन गया। तो ये अगेन क्या बन गया, साइन पंद्रह, और साइन पंद्रह का मतलब कितना हो गया, ये एंगल बी की वैल्यू कितनी है, पंद्रह डिग्री है, तो कितना बन जाएगा ये साइन ए नहीं साइन बी, तो ये तो बन गया आपका क्या, साइन बी, ये है आपका साइन ए। चलो तो लिख लेते हैं इसको, तो क्या बन गया के स्क्वायर, ये बन गया साइन बी, और ये बन गया था पहले ही साइन ए। तो क्या बन गया, के साइन बी को बी लिख दो और के साइन ए को ए लिख दो, तो क्या आ गया आंसर, बी इंटू ए आ गया, इसका मतलब ए बी। बात आ गई समझ में? चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो आपको ये देखना पड़ेगा पहले, है ना, कि अपने को किसमें कन्वर्ट करना है। 19 में क्या कह रहा है ये, in a right isosceles triangle ABC. इसका मतलब राइट आइसोसेलेस का मतलब समझ गए ना क्या, राइट आइसोसेलेस का मतलब ये है कि एक ट्रायंगल जो एक एंगल 90 डिग्री का भी है और साथ में ये साइड्स बराबर भी हैं, है ना, ये दोनों तो बराबर होंगी नहीं क्योंकि ये एंगल 90 डिग्री है, तो ये कितने कितने एंगल हो गए बताओ, ये 45 डिग्री हो गया और ये भी 45 डिग्री हो गया, सही है। चलो शुरू करें फिर, इसको मान लेते हैं अपन एबीसी, ये बी हो गया, ये सी हो गई और ये ए हो गई, सही है। चलो अब बताओ क्या कह रहा है ये, the ratio of the circumradius to its in radius. अच्छा रेशियो निकालना है सरकम रेडियस का इन रेडियस के साथ, तो बताओ सरकम रेडियस को किससे रिप्रेजेंट करते हो आप, कैपिटल आर, इन रेडियस को किससे करते हो, स्मॉल are. तो ये रेशियो आपको निकालना है, तो इस रेशियो को निकालने के लिए कई सारे फॉर्मूले मिल जाएंगे आपको, आर बराबर डेल्टा अपॉन एस है ना, ABC upon four delta, capital R बराबर। तो अपन को लेकिन वो फॉर्मूला लगाना है जिससे आपको बहुत ज्यादा इजी हो जाए। तो ये बताओ मेरे को आर और आर का रेशियो लेने के लिए क्या यूज किया जाए। आपने एक तो ये पढ़ा है आर बराबर फोर are, क्योंकि देखो मेरे को जो फील हो रहा है ना, ये फील हो रहा है कि जो एंगल्स हैं वो तो मेरे को पता ही है तीनों, तो क्यों ना मैं एक ऐसा फॉर्मूला यूज कर लूं जिसमें एंगल्स का यूज हो जाए। तो मेरे को एक फॉर्मूला याद आया, आर बराबर four R sine A by two sine B by two sine C by two. ये फॉर्मूला आपको भी याद होगा। आर बराबर क्या होता है, इन रेडियस बराबर four times of circum radius sine A by two sine B by two sine C by two. अब इनमें एक एंगल तो कितने का है, 90 डिग्री का है, कोई भी एक एंगल मान लो 90, 90 का है ना, तो एंगल बी कितने का है, 90 डिग्री का, तो बताओ ये कितना बन गया, साइन 45 डिग्री बन गया, सही है। साइन ए बाई टू कितना बचेगा बताओ, 45 का हाफ, तो ये बन गया साइन पाई बाई एट, और ये भी क्या बन गया साइन पाई बाई एट। आगे कितना है 4, आर को नीचे ले जाओ तो R upon small capital R, तो R upon R R आ गया यहाँ से 4 इंटू साइन 45 कितना हो गया बोलो, वन बाई रूट टू। अब ये कितना हो गया साइन पाई बाई एट, ये भी साइन पाई बाई एट, तो कितना बन जाएगा बताओ, sine square pi by eight हो गया, सही है, sine square pi by eight. अब ये बताओ मेरे को पाई बाई एट की वैल्यू तो रखनी नहीं है अपने को, है ना, अपन तो क्या है सिंपल सा इसको चेंज भी कर सकते हैं। क्यों, क्योंकि इसको यदि आप चेंज करोगे तो ये हो जाएगा रूट टू, और एक टू को उठा के अंदर ले जाओ तो टू साइन स्क्वायर ए क्या होता है बोलो, वन माइनस कॉस टू ए, तो सीधे चेंज कर दूं मैं one minus cos two A यानी कि cos pi by four R upon capital R, तो कितना आ गया, सॉल्व कर लो इसको, कॉस पाई फोर की वैल्यू कितनी होती है वन बाई रूट टू, तो सॉल्व कर लो root two into one minus one by root two, तो वैल्यू कितनी आ गई है रूट टू माइनस वन। ये क्या आ रहा है रूट टू माइनस, लेकिन ये कौन आ रहा है पता है, ये आ रहा है small R upon capital R, और अपने को निकालना क्या था capital R upon small R, तो कितना आ जाएगा one upon root two minus one, तो क्या आ जाएगा रूट टू प्लस वन आ रहा है इसका मतलब इसका आंसर है ना, तो थर्ड आ रहा होगा है ना, चेक कर लेना आप, ठीक है। आ रही है समझ नहीं आ रही है, आ रही है, चलो यस। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, The angles of triangle are in the arithmetic progression if the largest side of the triangle has length 5 and the shortest side has length 1. Simple सा एक क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है ये कि अपने पास एक कोई ट्रायंगल है और उसके जो एंगल्स हैं वो किसमें हैं अपने पास, एपी में, और एपी में एंगल्स हैं इसका मतलब क्या हो गया A B C R in AP, तो तीनों का सम कितना होता है पता है आपको, बचपन से पढ़ते आ रहे हो एकदम, सही है ना, ये तो आपका बचपन का प्यार है ना। A plus B plus C कितना होता है 180 डिग्री, तो ए बी सी भी एपी में है तो ए प्लस सी कितना हो जाएगा बोलो टू बी इक्वल टू कितना आ गया 180 डिग्री, तो कितना हो जाएगा ये थ्री बी बराबर 180, तो बी की वैल्यू कितनी आ गई बोलो, बी की वैल्यू आ गई 60 डिग्री, तो बी एंगल मिल गया मेरे को कितना 60 डिग्री। अब मेरी बात सुनो, अब आपसे क्या कहना चाह रहा है ये बताओ, क्या बताओ, एरिया ऑफ ट्रायंगल, तो यदि एंगल बी मिल चुका है, एक एंगल पता है और दो साइड पता है, तो आपको याद करो वो दिन क्या होता है area of triangle, half A B sine C, half B C sine A, half C A sine B, तीन फॉर्मूले थे है ना, उसके चेंज हो जाता है ना उसी के करस्पॉन्डिंग। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, half B C sine A, लेकिन अपने को एंगल कौन सा मिला है अभी बी, तो मैं लगाऊंगा इसमें half A C sine B, बोलो गलत तो नहीं कह रहा? तो डेल्टा बराबर कितना आ गया आंसर, हाफ, और ए और सी आपको दे रखे हैं, स्मॉलेस्ट और लॉन्गेस्ट साइड आपको दे रखी है। स्मॉलेस्ट कितनी है वन और लॉन्गेस्ट कितनी है पांच। समझ गए ना क्यों बोल रहा हूं स्मॉलेस्ट लॉन्गेस्ट, क्योंकि जो सबसे बड़ा एंगल है उसके सामने वाली साइड सबसे बड़ी होगी और जो सबसे छोटा एंगल है उसके सामने वाली साइड सबसे छोटी होगी, तो सबसे छोटी हो गई वन और सबसे बड़ी हो गई पांच, तो क्या हो जाएगा one into five into sine B कितना हो गया बताओ, बोलो साइन सिक्सटी, तो इसको सॉल्व कर लोगे आप आराम से। साइन सिक्सटी वैल्यू होती है शायद रूट थ्री बाई टू, तो five root three upon two, two two जा फोर, तो five root three upon four आ रहा है, ऑप्शन नंबर वन मिल रहा है अपने को। सही है ना, सिंपल सा कंसेप्ट है वो अपन लगा रहे हैं, सही आ रही है बात समझे, ठीक है। एक त्रिभुज के कोण समांतर श्रेणी में है, ठीक है ना, सब सेट है। चलें आगे, चलो हाँ भाई देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है, in a triangle ABC sine A is to sine B is to sine C बराबर है four is to five is to six. यहीं पर क्वेश्चन समझ में आ गया आधा तो क्या कि पहली बात तो अपने को साइन का रेशियो दे रखा है ना, एंगल्स के साइन का रेशियो दे रखा है, तो आपको याद है साइन रूल में क्या होता है, साइड्स का और एंगल्स का ही रेशियो होता है। तो यहाँ पर यदि आपको sine A sine B sine C का रेशियो दे रखा है, इसका मतलब किसका रेशियो दे दिया ये आपने, ये इसका मतलब रेशियो दे दिया हमने इसको ए बी सी का, कितना four is to five is to six. इसका मतलब मैं क्या कह सकता हूँ, ए की जो वैल्यू है वो हो गई फोर लैम्डा, बी की जो वैल्यू है वो हो गई फाइव लैम्डा और सी की जो वैल्यू है वो हो गई सिक्स लैम्डा। ये वैल्यू आ गई ए बी सी की, लेंथ मिल गई अपने को ए बी सी की। अब क्या कह रहा है आगे, cos A cos B cos C का जो रेशियो वो है x is to Y is to two. तो कह रहा है नंबर ऑफ ऑर्डर्ड पेयर बताओ कितने बन सकते हैं, ऑर्डर्ड पेयर बताओ एक्स कॉमा वाई क्या रहा होगा। तो एक काम करो, पहले तो आप एबीसी मिल गए आपको, cos A cos B cos C की बात हो रही है तो तुरंत याद आना चाहिए क्या कोसाइन फॉर्मूला। तो बताओ जरा मेरे को कॉस ए बराबर क्या होता है, B square plus C square minus A square upon में ये दोनों साइड टू बी सी। तो कितना हो गया B square plus C square. तो देखो स्क्वायर आ रहा है ऊपर और ऊपर नीचे बी इंटू सी मल्टीप्लाई हो रहा है बी और सी, तो इसका मतलब ये हो गया कि जो के लैम्डा आएगा वो लैम्डा तो क्या हो गया, यहाँ पे लैम्डा स्क्वायर, यहाँ भी लैम्डा स्क्वायर, यहाँ भी लैम्डा स्क्वायर, और यहाँ पर लैम्डा इंटू लैम्डा क्या हो जाएगा, लैम्डा का स्क्वायर, तो लैम्डा स्क्वायर तो कॉमन आके कट जाएगा, बस बचेगा क्या अपने पास वैल्यूज कॉन्स्टेंट्स, क्या क्या फोर फाइव और सिक्स रखना शुरू करो, पांच और छह का स्क्वायर करो तो twenty five plus thirty six minus sixteen, और नीचे क्या आ जाएगा बोलो टू इंटू बी सी, पांच इंटू छह, समझ गए ना, लैम्डा को मैंने कट कर दिया ऊपर नीचे, क्या बच गया बोलो आंसर, ये आ गया आपका नौ, नौ और छत्तीस पैंतालीस, पैंतालीस अपॉन में कितना आ जाएगा, पांच दूनी दस, सिक्सटी, तो पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह चौक साठ, थ्री बाई फोर आ रहा है, कौन आ रहा है ये कॉस ए। सिमिलरली आप कॉस बी निकाल लेना, तो कॉस बी कितना आ जाएगा बताओ, A square plus C square minus B square upon में टू ए सी। तो A square plus C square plus minus B square कर लो, तो कर दूं मैं सीधे A square plus C square, तो कितना हो गया 36 और 16, 16 और 36 कितना हो गया 52, 52 माइनस 25 कितना जाएगा 27 आ जाएगा ऊपर, upon two A C, two A C का मतलब क्या हो गया ए इंटू सी, तो छह चौक चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, फोर्टी एट। तो ये आ रहा है मेरे ख्याल से कितना आ रहा है ये तीन नम सत्ताईस और तीन तीन छह अठारह, सोलह आ गया, नाइन बाई सिक्सटीन आ रहा है। Next cos C, cos C क्या हो जाएगा बताओ, कॉस सी हो जाएगा B A square plus B square minus C square upon में टू ए बी। बोलो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, सॉल्व करो जल्दी से। A square plus B square minus C square करना है ना, तो चार चौक सोलह और पच्चीस माइनस छत्तीस, तो माइनस का ग्यारह, सोलह में से ग्यारह गया तो बचा सोलह में से ग्यारह यानी कि सात, और नीचे कितना बच गया सोलह में से ग्यारह, सोलह में ग्यारह सात बचा नहीं, A square plus B square कितना आ गया चार चौक सोलह पच्चीस पच्चीस, पच्चीस माइनस छत्तीस, तो ये आ जाएगा तुम्हारा, ठीक है सही है ना, sixteen plus twenty five minus thirty six और अपॉन में आ गया टू ए बी, दो चौक आठ, आठ चालीस, फोर्टी, तो ऊपर तो आ रहा है यार माइनस का ग्यारह यानी पांच, और नीचे आ रहा है चालीस, तो कितना आ गया ये बोलो, फोर्टी था ना नीचे, two A B, two four जा एट, एट फोर फोर्टी, हाँ फोर्टी तो ये नीचे, तो वन अपॉन एट आ रहा है, इसका मतलब कितना आ रहा है वन अपॉन एट, तो ये आ गया बेटा वन अपॉन एट, ये आ गया वन अपॉन एट। तो अब बताओ कॉस ए मिल गया, कॉस बी मिल गया, कॉस सी मिल गया, तीनों का रेशियो क्या दे रखा था अपने को, X is to Y is to two, तो रेशियो निकालने के लिए क्या करेंगे, तीनों का रेशियो ले लो। रेशियो लेने के पता है ना क्या करते हैं अपन, सेम डिनोमिनेटर से आप मल्टीप्लाई कर दो, है ना, ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई, तीनों का एलसीएम ले लो और एलसीएम से मल्टीप्लाई कर दो, तो देखो सोलह आठ और चार क्या आएगा एलसीएम सोलह, तो सोलह से मल्टीप्लाई कर दो तीनों को, तो क्या हो जाएगा बोलो, ये तो आ जाएगा तुम्हारा cos A is to cos B is to cos C आ जाएगा तुम्हारा, यहाँ लिख दूं मैं चार चौक सोलह, चार तिया बारह, यहाँ तो ट्वेल्व आ गया, इसको मल्टीप्लाई करो सोलह से तो नौ आ गया, इसको मल्टीप्लाई करो सोलह से टू आना चाहिए, टू आ रहा है, सही है इसका मतलब है ना। तो एक्स इज टू वाई का क्या आ गया कोऑर्डिनेट, ये आ गया ट्वेल्व कॉमा नाइन, ये ऑप्शन नंबर ट्वेल्व फोर आ रहा है इसका मतलब। आ रही है समझने, चलें आगे, चलो ट्वेंटी टू, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखो क्या कह रहा है, in triangle ABC if delta बराबर ये है then tan A is equal to, tan A की वैल्यू क्या होगी। तो एक काम करो आप पहले तो A square minus B square दिख रहा, दिख रहा है, लगा दो सीधे, तो डेल्टा बराबर क्या हो जाएगा A minus B plus C into में क्या आएगा बोलो A plus B minus C, लगा दिया A square minus B square. अब ए प्लस सी तो क्या बन जाएगा टू एस माइनस बी, और माइनस बी पहले से है एक, ए प्लस बी क्या बन गया टू एस माइनस सी, एक माइनस सी पहले से है, तो इसमें से क्या आ गया two S minus two B, और इससे क्या आ गया two S minus two C.
टू टू कॉमन ले लो दोनों में से, तो बाहर तो कितना आ गया फोर, क्या बच गया S minus B into S minus C, सही है, ये आ गया। अब बताओ मेरे को आगे आप क्या पूछ रहा है ये, then tan A is equal to, tan A की वैल्यू पूछ रहा है, तो टेन ए की वैल्यू पता है आपको क्या होती है, टेन ए की value tan A by two terms में क्या मिलती है मेरे को, इस फॉर्मूला मिल जाएगी। हाफ एंगल फॉर्मूला याद आ रहा है नहीं आ रहा, टेंजेंट के हाफ एंगल फॉर्मूले क्या होते थे, टेन ए की बात हो रही है, तो चलो इसी का लिख देता हूं मैं आपके सामने। टेन ए बाई टू क्या होता है बोलो, under the root of S minus B into S minus C upon में क्या आएगा S into S minus A, ये आएगा नहीं आएगा बताओ, बिल्कुल आएगा। अब ये बताओ मेरे को, ये जो टर्म है क्या ये कन्वर्ट हो सकती है इसमें, बहुत आराम से हो सकती है। एक तो आपने फॉर्मेट ये वाला पढ़ा है इसका, और एक फॉर्मेट और भी पढ़ा होगा आपने इसका, बताओ क्या पढ़ा होगा, ये पढ़ा ही नहीं पढ़ा बताओ। इसको मैंने ऊपर नीचे S into S minus A से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ऊपर तो बन गया डेल्टा, सही है, और नीचे क्या मिल गया मेरे को S into S minus A, तो ये भी आपने पढ़ रखा है, याद कर लिया होगा सीधे, है ना, याद करने की जरूरत नहीं होती हर चीज को, कुछ चीज को समझा करो, है ना, तो जिसने कर रखा होगा वो, है ना। तो डेल्टा अपॉन क्या आ गया, S into S minus A आ गया, तो इसका मतलब क्या हो गया, इसको यदि मैं क्या कर दूं बताओ, एक काम कर लेते हैं ना अपन, इसको ये इससे ना मल्टीप्लाई करके अपन क्या कर लें, इसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दें S minus B into S minus C से। तो एक काम करो आप, इसको मैं रब कर देता हूं, सही है, मैं इसको उससे ना मल्टीप्लाई करके मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं इसको ऊपर नीचे किससे, S minus B into S minus C से। तो देखो नीचे बनेगा आप डेल्टा, और नीचे बनने से आपको फायदा होगा, इसमें क्या फायदा होगा देखो, S minus B into S minus C की वैल्यू मिल गई delta into tan A by two, तो ये वैल्यू कन्वर्ट हो गई किसमें, delta into tan A by two में। बोलो सही है ना, आ गया मजा। तो ये कितना आ गया, डेल्टा से डेल्टा कट गया, तो कितना बच गया, टेन ए बराबर टेन ए बाई टू आ गया वन बाई फोर। तो टेन ए की वैल्यू क्या लगा दोगे आप, हाफ एंगल फॉर्मूला क्या होता है, two tan A by two upon one minus tan square A by two, तो कितना आ जाएगा बोलो, two into one by four upon में वन माइनस इसका स्क्वायर, कितना हो गया वन अपॉन सिक्सटीन। तो कितना आंसर आ रहा है चेक कर लो, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर टू जा एट, एट अपॉन में कितना आ जाएगा सोलह माइनस एक पंद्रह, एट अपॉन फिफ्टीन आ रहा है। तो वहां तक का काम मेरा था, इसके बाद का काम आपका, ये वाला कैलकुलेशन करनी है बस, ठीक है। तो कितना आ रहा है आठ बटे पंद्रह, ये ऑप्शन सही है इसका मतलब, सही है। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कितना आ चुका है, तेईस number. In triangle ABC if this is this then tan square A by two कितना होगा, वही अभी वाली बात आ गई है, तो बोलो क्या करेंगे, tan square A by two, tan square A by two बराबर किसके हो जाएगा बताओ, क्या लगा दिया जाए इसमें, मैं चाह रहा हूं इसमें लगा दूं, ये लगा देता हूं अभी जो फॉर्मूला लिखा था, क्या लगा दें बताओ, S minus B into S minus C upon S into S minus A. अब ये नहीं कि सर आपने अंडर रूट क्यों नहीं लगाया, क्योंकि इसमें स्क्वायर हो रहा है, तो इसलिए मैंने अंडर रूट का साइन हटा दिया। तो S minus B into S minus C, S minus B की वैल्यू कितनी आ जाएगी बताओ, जब भी तीन प्रपोर्शन इक्वल दे रखे हो तो क्या लगा दो इसमें आप, लेमडा लगा दो, क्या लगा दो, लेमडा।
आगे बात समझने, लैम्डा लगाने से क्या होगा, एस माइनस ए की वैल्यू कितनी हो गई 11 लैम्डा, एस माइनस बी की वैल्यू कितनी होगी 12 लैम्डा, एस माइनस सी की वैल्यू कितनी होगी 13 लैम्डा। तो इन वैल्यूज को रख दो यहां पर उठा के, बोलो एस माइनस बी की कितनी होगी 12 लैम्डा, 13 लैम्डा, एस की वैल्यू भी निकाल लेंगे अपन 11 लैम्डा। अब रह गई एस की वैल्यू निकालने के लिए, तो एस की वैल्यू निकालनी है आपको, तो ये बताओ मेरे को, यदि एस माइनस ए को मैं यहां लिख दूं, एस माइनस ए को बोल रहा हूं मैं 11 लैम्डा, एस माइनस बी को बोल रहा हूं मैं 12 लैम्डा और एस माइनस सी को बोल रहा हूं मैं 13 लैम्डा, तो तीनों को मैं जोड़ दूं तो कितना हो जाएगा एस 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 कितना हो गया 3s और माइनस में हो गया a plus B plus C, और इधर कितना आ गया बारह तिया छत्तीस, छत्तीस लैम्डा आ गया। तो a plus B plus C तो कितना हो गया बोलो 2s, तो 2s घटा दो किसमें से 3s में से, कितना बचेगा s बच जाएगा, तो s बराबर कितना आ गया 36 लैम्डा। तो इसमें s की वैल्यू निकाल ली अपन ने, ये निकल के आ गई s की वैल्यू कितनी आ गई बोलो 36 लैम्डा। तो lambda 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 cut गया, क्या बच गया बारह तिया छत्तीस, थर्टीन अपॉन कितना आ गया 33 आ गया। इसका मतलब तो कौन सा ऑप्शन आ जाएगा बोलो ऑप्शन नंबर सेकंड। सिंपल है तरीका, बस अपने को क्या है थोड़ा सा लॉजिकली सोचना है चीजों को, है ना। रेशियो दे रखे हैं तीन, तो उसको इक्वल टू लैम्डा मान लो आप, ये आप करते आ रहे हो काफी पहले से, ठीक है ना। Tan square A by two आया, समझ जाओ कि टेंजेंट का हाफ एंगल फॉर्मूला लगेगा। टेन ए बाई टू क्या होता है, S minus B into S minus C upon S into S minus A. Tan C by two पूछता तो S minus A into S minus B upon में S into S minus C, है ना, देख लेंगे जो भी है। हमें देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है, three angles A B C taken in order of triangle A B C, of triangle A B C are in arithmetic progression. सबसे पहली बात क्या हो गई कि ट्रायंगल एबीसी है और उसके जो एंगल्स हैं वो किसमें एपी में। अभी अभी क्वेश्चन किया था, यदि तीन एंगल एपी में है तो क्या हो गया बताओ, यदि एबीसी एपी में, इसी ऑर्डर में ले रहा हूं मैं, एपी में है क्योंकि लिखा हुआ है ना taken in that order, ABC यदि एपी में है तो इसका मतलब क्या हो गया टू बी बराबर क्या हो गया ए प्लस सी। और बचपन की याद है क्या हो जाएगा बताओ, A plus B plus C बराबर 180 डिग्री, लिख दूं मैं सीधे, है ना, अभी बताया था पहले क्वेश्चन में। तो बी बराबर कितना आ जाएगा 60 डिग्री, बी बराबर आ गया 60। और आपसे देखो क्या कह रहा है ये, क्या चल रहा है, A square plus B square minus C square बराबर है जीरो, तो इसको अपन कह सकते हैं कि A square plus B square बराबर आ गया सी स्क्वायर के। तो ये किसकी प्रॉपर्टी होगी अपनी, पाइथागोरस थ्योरम आ गई है। तो ट्रायंगल एबीसी में इसका मतलब सी स्क्वायर बराबर यदि A square plus B square होता है तो एंगल सी कितने डिग्री का होगा 90 डिग्री का। तो सी बी आ गया कितना 90 डिग्री, तो ए कितना बच गया बताओ 30 डिग्री बच गया। अब ए बच गया 30 डिग्री। अब ये बताओ मेरे को आप, एक ट्रायंगल है ये मैंने मान लिया ट्रायंगल, इसको मान लिया सी, ये मान लिया ए, ये मान लिया बी। तो ये एंगल तो आ चुका है आपका थर्टी डिग्री, ये एंगल है नाइंटी डिग्री, ठीक है। और ये लेंथ आपको दे रखी है सी, कितना दे रखी है टू रूट थ्री, सही है। तो ये थर्टी डिग्री एंगल है, ये हाइपोटेन्यूज है, तो बेस निकाल लोगे इसके आप आराम से। बताओ बेस को यदि मैं एक्स मान लूं तो क्या हो जाएगा, कॉस थर्टी डिग्री बराबर क्या हो जाएगा, एक्स अपॉन में टू रूट थ्री। तो यहां से कितना आ गया एक्स बोलो, एक्स आ जाएगा आपका रूट थ्री बाई टू, यानी कि थ्री आ गया एक्स। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बोलो, थ्री। अब ये निकालना है परपेंडिकुलर, तो या तो आप वो ये लगा दो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, या पाइथागोरस थ्योरम लगा दो, तो कितना हो जाएगा बताओ, बारह माइनस नौ तीन, यानी कि रूट तीन आ जाएगा। ये ये भी आ गया रूट तीन। अब बताओ क्या करना है। अब आपसे कह रहा है कि बताओ रेडियस ऑफ इन सर्किल, तो स्मॉल are निकालना है। तो स्मॉल are बराबर क्या होता है बताओ, डेल्टा अपॉन एस, निकाल लोगे आराम से। एरिया ऑफ ट्रायंगल कितना हो गया बोलो, हाफ बेस इंटू हाइट, यानी कि three root three upon semi perimeter क्या हो जाएगा, तीनों का सम डिवाइड बाई टू। तो तीनों का योग कितना आ रहा है देखो, रूट तीन और टू रूट तीन कितना हो गया, तीन रूट तीन, तीन रूट तीन प्लस थ्री अपॉन में कितना हो गया टू, तो टू से टू कट गया, कितना आ जाएगा थ्री कॉमन लेके काट दो, तो क्या बचा रूट थ्री अपॉन में root three plus one. Clear है बात। नेक्स्ट रैशनलाइज करोगे तो कर लोगे, रैशनलाइज कर देना बस, आ जाएगा आंसर, ठीक है। चलें आगे, ऑप्शन नंबर सेकंड आएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पच्चीस, in a triangle ABC let angle C बराबर है पाई बाई टू, ठीक है। If R is the in radius and R is the capital R is the circumradius of the triangle then two into R plus R की वैल्यू क्या होगी। तो एक बात बताओ पहले, स्मॉल are और कैपिटल आर की वैल्यू पूछ रहा है, उससे पहले मैं एक ट्रायंगल बना लूं जिसमें एंगल सी कितना दे रखा है अपने को नाइंटी डिग्री, इसको मान लिया ए, इसको मान लिया बी, ये हो गया स्मॉल सी, स्मॉल बी और ये स्मॉल ए। तो आपसे पूछ रहा है आर प्लस आर की वैल्यू। तो एक बात बताओ मेरे को आप, स्मॉल are क्या पढ़ाया आपने delta upon S, capital R क्या पढ़ाया आपने ABC upon four delta, सही है। ये मैंने क्यों लिया, क्योंकि मेरे को ये पता है कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है, तो उसका एरिया निकालना आसान है मेरे लिए, हाफ बेस इंटू हाइट। तो मैंने लगा दिया इसमें सीधे हाफ बेस इंटू हाइट कितना हो जाएगा ए बी, और एस क्या है सेमी पेरीमीटर, तो क्या हो जाएगा A plus B plus C upon two plus A B C upon में क्या हो जाएगा फोर डेल्टा, तो यहाँ पे क्या लगा दूं मैं हाफ ए बी, सही है। बोलो ए बी से ए बी कट गया, टू टू जा फोर हो गया, सही है। और बोलो टू से टू कट गया, क्या बचा अपने पास, अपने पास बच गया टू इंटू ब्रैकेट के अंदर A B upon A plus B plus C, और यहाँ पे क्या बच गया बताया C by two plus C by two, सही है। एलसीएम ले लो, तो एलसीएम लोगे तो कितना आएगा, ये आ जाएगा आपका टू ए बी टू ए बी, और यहाँ पे क्या बच गया, यहाँ आ गया A C plus B C plus C square upon में क्या है two into A plus B plus C. S लिख दूं उसको मैं सीधे, सही है ना, two into A plus B plus C आ गया, और A plus B plus C क्या होता है अपना टू एस, तो नीचे क्या आ जाएगा फोर एस आ जाएगा सीधे, लिख दें फोर एस है ना, कोई दिक्कत नहीं है। अब बताओ टू से काट दो, चलो टू एस रह गया, तो नीचे आ गया टू एस, ऊपर कितना हो गया two A B, C square है ये। तो एक काम करो ना आप, देखो ध्यान से अब समझना छोटी सी बात, सी स्क्वायर को मैं क्या लिख सकता हूं बताओ, सी स्क्वायर को मैं लिख सकता हूं A square plus B square Pythagoras theorem से। तो क्या आ गया यहां से A square plus B square, और ऑलरेडी पहले से यहाँ पे क्या लिखा हुआ है टू ए बी, तो क्या बन जाएगा ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर प्लस में क्या आ गया बताओ A C plus B C आ गया, ठीक है। अब ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो गया और ये आ गया A C plus B C, तो इसमें से क्या कॉमन आ रहा है, सी कॉमन आ रहा है, अंदर क्या बचेगा बताओ ए प्लस बी, तो इसको अपन यहां लिख लें, इसको मिटा दूं मैं, समझ में आ गई बात ये वाली, मिटा दूं, चलो क्या आ गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर, और इसमें से कॉमन ले लिया मैंने सी, तो अंदर बचेगा ए प्लस बी और नीचे बचा टू एस, दोनों में से क्या कॉमन आ गया ए प्लस बी, अंदर क्या बचेगा बताओ, यहां बचेगा ए प्लस बी और वहां बचेगा सी, और नीचे क्या है टू एस, तो ये इससे कैंसिल आउट हो गया, क्या आ रहा है अपना इसका मतलब ए प्लस बी, क्या आ रहा है ए प्लस बी, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका मतलब option number one is correct. चलें नेक्स्ट, अब नेक्स्ट चलते हैं इंटीजर टाइप क्वेश्चंस, तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। तो देखो क्या कह रहा है ये, ये कह रहा है sigma of B plus C into cos A whole upon four cos A by two cos B by two cos C by two, इसकी वैल्यू एट है, तो सरकम रेडियस पूछ रहा है ट्रायंगल की, एबी, ट्रायंगल एबीसी का सरकम रेडियस कितना रहा होगा कैपिटल आर। तो एक काम करें अपन इसको ओपन करते हैं पहले सिग्मा को, बताओ क्या आ जाएगा B cos A plus C cos A plus अगला वाला टर्म क्या आएगा, देखो B plus C cos A आया, नेक्स्ट टर्म क्या आएगा C plus A cos B, उससे अगला टर्म क्या आएगा A plus B cos C। समझना की बात, साइक्लिक ऑर्डर में चलेंगे, तो यहाँ पे बी की जगह आ जाएगा C cos B plus A cos B, अगला टर्म क्या आ जाएगा, आप लोग क्या करना डायरेक्ट मल्टीप्लाई मत करना, पहले लिख लेना आराम से, ठीक है ना। लास्ट में क्या आएगा बताओ, बी प्लस सी हो गया, सी प्लस ए हो गया, अब ए प्लस बी, तो ए के साथ क्या आ जाएगा कॉस सी चला गया, कॉस बी चला गया, तो अब आ जाएगा cos C plus B cos C, नीचे क्या आ गया इन सबके सेम जो है, ठीक है। अब देखो B cos A plus A cos B कहां पर है ढूंढो, ए कॉस बी याद आ गया, C cos A plus A cos C कहां है, ये रहा, और last C cos B plus B cos C, ठीक है। अब देखो समझ गए क्या बन गया बताओ, याद नहीं आया अभी तक? अरे A cos B plus B cos A क्या होता है, प्रोजेक्शन फॉर्मूला सी के इक्वल हो जाएगा, ठीक है ना। तो बताओ B cos A plus A cos B क्या हो गया, सी, फिर बी फिर ए, तो क्या हो जाएगा, ऊपर आ गया A plus B plus C, projection formula याद है, तो ये हो गया पार्ट। नीचे क्या आ जाएगा बताओ, सेम, नीचे आप क्या क्या है, हाफ एंगल फॉर्मूला यूज हो रहे हैं किसके, कॉस के, तो बताओ क्या कर लेंगे, फोर अंडर द रूट, बताओ क्या हो जाएगा, कॉस ए बाई टू का फॉर्मूला क्या होता है अपना, S into S minus A upon B C, S into S minus A upon B C, into में क्या आएगा बताओ, under root S into S minus B upon A C, next under root में क्या आएगा बताओ, S into S minus C upon A B. समझ में आ गई बात? Cos A by two, cos B by two, cos C by two का हाफ एंगल फॉर्मूला लगा दिया। अब कुछ नहीं करना आपको, सिंपल है क्वेश्चन एकदम बिल्कुल। ये इक्वल टू किसके चल रहा है बताओ, एट के। सिंपल है क्वेश्चन बिल्कुल, कुछ नहीं करना। A plus B plus C तो कितना हो गया, टू एस हो गया, यानी कि पेरीमीटर हो गया। और नीचे क्या है, फोर, बोलो रूट के अंदर क्या आएगा, एस एस एस, तो एस का क्यूब हो गया, तो एक तो एस बाहर आ गया और एक रूट के अंदर रह गया, क्या बच गया, एस गुणा S minus A, S minus B, S minus C, क्या बन जाएगा, डेल्टा। ये पूरा क्या बन जाएगा, डेल्टा। चलो इसको लिख देते हैं डेल्टा। नीचे क्या आ गया, B C A C A B, तो क्या बन गया, A square into B square into C square, तो वो रूट से बाहर आ जाएगा तो ऊपर चला गया, क्या बचा, ए बी सी। सही है। अब ये बताओ कैंसिल आउट हो गया कुछ, तो टू एस से ये कैंसिल आउट हुआ, टू बचा, तो ये आ रहा है आपका बेटा A B C upon two delta बराबर में एट। अब याद करो A B C upon two delta बराबर एट, यहाँ पे फोर कर दूं मैं और टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या बन गया, ये सरकम रेडियस बन गया, नहीं बन गया, A B C upon four delta. अभी लगाया था फॉर्मूला क्वेश्चन नंबर पच्चीस में, तो टू इंटू क्या बन गया ये आर, तो टू are बराबर एट, तो कैपिटल आर बराबर कितना हो जाएगा अपना फोर, है ना, टू अपॉन, सही है, तो आर कितना आ गया फोर, तो इसका मतलब इसका आंसर जो आएगा बेटा क्या भरना है आपको, फिल करना है जीरो फोर। आगे समझ में चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यस देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, the number of integral values of n for which the equation sin x into sin x plus cos x बराबर n by four has कम से कम एक सॉल्यूशन, एटलीस्ट वन सॉल्यूशन रखती हो। तो इसका मतलब क्या हो गया, n की वो वैल्यू जिसके लिए कम से कम एक सॉल्यूशन रखती हो। तो एक काम करो, पहले तो आप थोड़ा सिंप्लीफाई कर लें इसको, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं ना, तो क्या मिल गया बताओ, sine square plus sine cos बराबर n by four. Sine square को लिख दो क्या, one minus cos two theta लिखते हैं इसको, okay, one minus cos two x upon two plus में कितना हो गया, साइन कॉस बराबर हो गया एन बाई फोर। ठीक है, चलो और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, one minus cos two x plus LCM लिया तो क्या हो गया, टू साइन कॉस और बराबर में चला गया टू, यानी कि क्या बचेगा एन बाई टू। समझ गए बात को, एलसीएम लेके टू को मल्टीप्लाई कर दिया। अब बताओ ये क्या दिख रहा है आपको, इसको अपन थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं ना, ऐसा काम करते हैं, two sine A cos A क्या होता है, साइन टू ए, तो ये तो हो गया आपका साइन टू एक्स माइनस क्या हो गया कॉस टू एक्स, और वन को उधर ले जाओ आप, तो सारा खेल किसका है, रेंज का। तो आपको याद है a sine x plus b cos x की रेंज क्या लिखते हैं अपन, minus under root a square plus b square से plus under root a square plus b square. तो यहाँ पे जो कोफिशिएंट है वो क्या है इन दोनों का, वन और माइनस वन है, तो क्या हो जाएगा इसका रेंज, इसकी रेंज आ जाएगी माइनस में अंडर रूट किससे, a square plus b square, तो कितना आ जाएगा बताओ, टू से लेकर प्लस रूट टू, ये आ जाएगी रेंज किसकी, लेफ्ट साइड की। तो राइट साइड की रेंज भी वही होगी जो लेफ्ट की है, तो क्या हो जाएगा बताओ, n by two minus one minus root two से माइनस रूट टू के बीच में आएगा, प्लस वन कर दो, सॉल्व कर लो, इनइक्वलिटी कुछ नहीं है ना, कर लोगे सॉल्व इसको आगे, root two plus one, two से मल्टीप्लाई कर दो तो कितना हो जाएगा बोलो, two into one minus root two से two into one plus root two के बीच में, इस वैल्यू को सॉल्व कर लोगे आराम से आप। Two into this one minus root two कितना हो गया, वन पॉइंट फोर वन फोर, तो one point four one four solve कर लोगे इसको आप आराम से ना। एन की रेंज आ चुकी है, तो number of integral values of n चाहिए थी अपने को, number of integral values of n कर लोगे। चलें आगे, चलो नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर, हमें देखो next question number three, the number of order triplet alpha comma beta comma gamma satisfying the equation this. क्या करोगे बताओ, इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करने वाले अल्फा बीटा गामा के ट्रिपलेट ढूंढने हैं आपको। तो सबसे पहले बताओ मेरे को आप, यहाँ पर जो रेंज दे रखी अपने को ये दे रखी है sine square alpha plus two, इस वाले पार्ट में क्या आ रहा है, ई की पावर गामा आ रहा है, और यहाँ पर क्या है सारा का सारा गामा के टर्म्स में। तो एक काम करते हैं, पहले तो उसको अपन नीचे ले जाएं, तो बताओ क्या बचेगा, ई की पावर गामा बचेगा यहाँ पर, यहाँ वन और यहाँ वन अपॉन ई की पावर गामा, ये बच गया। यहाँ पर क्या है, two sine square alpha plus two की power minus cos square beta, ये आ गया। अब देखो इसमें थोड़ी समझने वाली बात यह है कि e की power gamma plus one upon e की पावर गामा, अपने को पता है एक्सपोनेंशियल फंक्शन क्या होते हैं, हमेशा जीरो से इन्फिनाइट की रेंज में होते हैं, तो इसकी जो रेंज आएगी वो जीरो से इन्फिनाइट आएगी, यानी कि जो नंबर है वो क्या है हमेशा पॉजिटिव, ये नंबर क्या होगा ऑलवेज पॉजिटिव। तो इसका मतलब ये हो गया कि e की power gamma plus one upon e की पावर गामा की जो रेंज आएगी वो क्या आएगी, टू से इन्फिनाइट आएगी। क्या आएगी, टू से इन्फिनाइट। टू कहां पर आएगा, जब गामा की वैल्यू क्या होगी जीरो, प्लस में क्या हो रहा है वन हो रहा है, तो जो राइट साइड है उसकी जो रेंज आ रही है वो आ रही है थ्री से इन्फिनाइट। क्लियर होगी बात, चलते हैं आगे। इसकी रेंज आ रही है थ्री से इन्फिनाइट। अब इसकी आप मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू देख लो, तो मिनिमम और मैक्सिमम के लिए आप एक काम करो, ये थ्री से इन्फिनाइट था तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू देखो आप कितनी है। तो मैक्सिमम वैल्यू के लिए आपको पता है साइन स्क्वायर अल्फा की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, वन हो सकती है, और कॉस स्क्वायर बीटा इसको मैक्सिमम करने के लिए पावर के आगे कैसा साइन है, माइनस का, तो ये मिनिमम होना चाहिए, और मिनिमम स्क्वायर फंक्शन कितना हो सकता है, जीरो हो सकता है। तो कॉस स्क्वायर बीटा को क्या होना पड़ेगा, जीरो, तो टू की पावर जीरो कितना हो जाएगा, वन, तो ये हो गया वन। और यहाँ पे साइन स्क्वायर अल्फा की वैल्यू कितनी हो सकती है मैक्सिमम, वन, तो टू इंटू वन टू। तो यहाँ पर जो मैक्सिमम वैल्यू आ रही है वो आ रही है टू प्लस वन यानी कि थ्री। मैंने ये देखा कि जो आर एच एस है उसकी मिनिमम वैल्यू आ रही है थ्री और इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू आ रही है वो आ रही है थ्री। तो इसका मतलब ये हो गया ये इक्वलिटी तभी होल्ड करेगी जब इसकी वैल्यू मैक्सिमम हो और इसकी वैल्यू मिनिमम हो। तो अब मेरे को ये तो पता ही है कि दोनों आर एच एस और आर एच एस दोनों क्या होनी चाहिए, थ्री थ्री होनी चाहिए। तो इसको थ्री होने के लिए गामा की वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए। ये मिनिमम कब होगा, जब गामा क्या होगा, जीरो। और दूसरी बात, दूसरी बात इधर आ जाओ, एल एच एस में इसको वन होने के लिए साइन स्क्वायर अल्फा को वन होने के लिए अल्फा की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, या तो पाई बाई टू हो या माइनस पाई बाई टू हो। क्यों? क्योंकि साइन अल्फा की वैल्यू प्लस वन हो चाहे माइनस वन हो, दोनों का स्क्वायर होने के बाद क्या हो जाना है, प्लस वन हो जाना है। तो अल्फा की दो वैल्यू आ गई, क्या क्या, या तो पाई बाई टू या थ्री पाई बाई टू, क्योंकि इंटरवल भी अपना क्या है जीरो से टू पाई है ना, तो ज्यादा आगे नहीं जाना अपने को। दूसरी बात कॉस स्क्वायर बीटा की मैं बात कर रहा था, तो कॉस स्क्वायर बीटा क्या होना चाहिए अपना, जीरो। तो जीरो अपने को पता है कहां पे होता है cos zero, multiple of odd multiple of pi by two. तो ये आ जाएगा अपना बीटा की वैल्यू क्या क्या हो सकती है बताओ, odd multiple of pi by two, यानी कि या तो पाई बाई टू या फिर थ्री पाई बाई टू, सही है। तो इसका मतलब क्या हो गया, अल्फा की दो वैल्यू आ गई, बीटा की दो वैल्यू आ गई, लेकिन गामा की सिर्फ एक वैल्यू आ रही है। तो नंबर ऑफ ऑर्डर ट्रिपलेट बताने थे अपने को अल्फा बीटा गामा के, तो बताओ अल्फा की वैल्यू कितनी है, दो, तो दो में से कोई एक चुन लोगे आप, प्लस इंटू बीटा को दो में से कोई एक चुन लोगे, और गामा के लिए सिर्फ एक ही है इंटू वन, तो कितना आंसर आ जाएगा मेरा, इसका मतलब टू टू जा फोर आ जाएगा। टू सी वन की वैल्यू क्या होती है टू, तो फोर आएगा। इसका मतलब बेटा आपको फिल करना है इसमें ऑप्शन क्या, जीरो फोर। आ रही है बात समझ में? चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है, the number of solution of the equation this one. इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशन पूछ रहा है आपसे, तो करते हैं। देखो सबसे पहले तो आप इसको पार्ट को सॉल्व कर लो। आईआईटी में है ना, आईआईटी में भी लॉग का बहुत ही बेसिक क्वेश्चन आया था अभी, है ना, दो साल पहले, तीन साल पहले। तो आपको क्या है, पहले इसको सिंप्लीफाई करो आप, तो बेसिक मैथमेटिक्स से जो पार्ट है ना वो बहुत अच्छे से करना जरूरी है आपके लिए, है ना। तो देखो इसको सिंप्लीफाई करोगे ना आप तो क्या आएगा, ये तो क्या है लॉग है और बेस भी ये एल एन है ना, तो क्या बचा अपना three minus two root two बच गया। ये परफेक्ट स्क्वायर बना लो, बन जाए बन जाए तो आराम से, है ना। क्या बन जाएगा बताओ, रूट टू माइनस वन बन रहा है क्या, चेक करो आराम से, देखो A square plus B square minus two A B, बिल्कुल बन रहा है ना, ये आपको आना चाहिए। तो ये क्या आ गया, रूट टू माइनस वन। इधर आ जाओ, क्या लिखा हुआ है, sine plus cos minus one, तो ये आ रहा है कुल मिला के साइन प्लस कॉस बराबर वन से वन कट गया रूट टू, रूट टू को नीचे ले आओ आप, तो क्या आ गया one upon root two sine plus one upon root two cos बराबर वन, ठीक है ठीक है। अब बोलो क्या बन गया ये, sine A cos B plus cos A sine B वाली फॉर्म बन गई। तो साइन ए यानी कि साइन एक्स, और इसको बोल दो 45 डिग्री कॉस के अंदर, तो क्या हो जाएगा x plus pi by four बराबर क्या हो गया वन। अब आपको पता है sine x plus pi four कितना वन। अब अपने को पता है इंटरवल क्या दे रखा है अपने को जीरो से टू पाई, तो जीरो से टू पाई में बताओ क्या हो जाएगा। चलो पहले जनरल सॉल्यूशन लिख लें इसका, x plus pi by four बराबर वन कब आएगा, जब four n plus one into pi by two होगा, सही है। तो x की वैल्यू क्या आ गई यहां से minus pi by four plus four n plus one into pi by two, सही है। तो निकाल दो क्या आराम से आंसर, बोलो क्या आ जाएगा। एन की वैल्यू पहले जीरो रखो इसमें आप, तो जीरो रखोगे तो कितना आएगा ये, ये आ गया pi by two, pi by two minus pi by four, यानी कि एक्स की वैल्यू आ गई पाई बाई फोर। जब एन की वैल्यू मैंने क्या रखी है जीरो, सही है। एन की वैल्यू जीरो क्या था रखो, एन की वैल्यू वन, एन की वैल्यू वन रखोगे तो कितना आ गया four plus one five, five pi by two minus, एक मिनट रुको जरा, यहाँ पे पहले कितना आया था पाई बाई टू, हाँ ठीक है। एन की वैल्यू वन रखो, वन रखोगे कितना आ रहा है फाइव पाई बाई टू, तो एक्स की वैल्यू आ रही है five pi by two minus का पाई बाई फोर, तो ये आ गया नाइन पाई बाई फोर, और नाइन पाई बाई फोर तो अच्छा ये तो उससे ज्यादा हो गया, तो ये तो नहीं ले सकते अपन, है ना, एन की वैल्यू वन। अब एन की वैल्यू टू और ले लो आप एक बार, है ना, एन की वैल्यू टू और ले लो, बताओ एन की वैल्यू टू लोगे तो कितना आ जाएगा टू, सॉरी टू नहीं माइनस वन, माइनस वन और ले लो, है ना, माइनस वन लोगे तो कितना आ जाएगा माइनस का फोर माइनस का थ्री, तो एक्स की वैल्यू आ रही है माइनस का थ्री पाई बाई टू माइनस का पाई बाई फोर, तो थ्री पाई बाई टू कितना हो गया माइनस का टू सेवेंटी डिग्री, लेकिन नेगेटिव तो लेना ही नहीं है ना, जीरो से शुरू था, तो जीरो से टू पाई में नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितने आ गए, इसका मतलब इसका आंसर वन आ गए, है ना। एक मिनट रुको जरा, sine x plus y four कितना था वन, ठीक है ना। चलो तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई अपने वन आ गई, इसका मतलब नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितने होंगे वन होंगे, ठीक है। चलो क्या कह रहा है, the number of solutions that the equation this one has in the interval zero से पाई बाई फोर। एक काम करो, पहले दिख रहा है साहब आपको sine A cos B cos A sine B sine A sine B cos A cos B, देखिए तो क्या करो उसको टू से आप मल्टीप्लाई कर दो दोनों तरफ, टू से मल्टीप्लाई कर, करते ही क्या बन गया ये two sine A cos B, और two sine A cos B क्या होता है अपना साइन ए प्लस बी, कितना हो गया बोलो eight theta plus sine A minus B, तो कितना हो जाएगा टू थीटा बराबर, ये भी two sine A cos B बन रहा है, तो क्या हो जाएगा sine A plus B plus sine A minus B, ये भी कितना हो गया टू थीटा। तो ये तो कोई दिक्कत नहीं, चला गया निपट गया। क्या बच गया अपने पास ये। अब देखो ये जो एंगल है ये कितना है एट थीटा, और ये एंगल कितना है सोलह, तो डबल एंगल, तो इसमें लगा दो आप हाफ एंगल फॉर्मूला है ना, मल्टीपल एंगल फॉर्मूला बोल दो है ना, तो हाफ एंगल में चेंज करो इसको, क्या हो जाएगा two sine eight theta into cos eight theta, और इधर क्या है साइन एट थीटा। तो इसको ऐसा करो, इसको वहां ले चलते हैं ना, तो उसके बाद साइन एट थीटा कॉमन ले लेंगे अपन। तो क्या बचेगा बोलो, यहां तो बच गया टू कॉस एट थीटा, और इधर से जो इधर आया था उसमें से क्या बचेगा माइनस का वन। बोलो आ रही बात समझ में? पहले two sine A cos B, two sine A cos B का फॉर्मूला बना लिया, वो क्या होता है sine A plus B plus sine A minus B. उसके बाद हमने कैंसिल आउट करके इसको एक तरफ ले गए। अब बताओ दो वैल्यूज आ रही हैं, एक तो आ रही है साइन एट थीटा बराबर जीरो और दूसरा कॉस एट थीटा बराबर कितना आ जाएगा बताओ, वन अपॉइंट टू। सही है, दोनों को जीरो के इक्वल करेंगे तो, तो यहां से तो कितना आ गया, साइन कहां जीरो होता है एक्स एक्सिस पर, यानी कि एन पाई, तो एट थीटा बराबर क्या आ गया बोलो एन पाई, यानी कि थीटा बराबर तो क्या हो गया एन पाई बाई एट। और दूसरा चलो यहां से वैल्यू निकाल दें पहले, चलो यहां से वैल्यू निकाल देते हैं पहले, है ना, आ जाओ। जीरो से पाई बाई फोर में चाहिए तो रखो एन की वैल्यू, एन की वैल्यू रखो आप पहले जीरो, तो थीटा की वैल्यू कितनी आ गई जीरो आ गई, जीरो इंक्लूड है, बिल्कुल इंक्लूड है। नेक्स्ट एन की वैल्यू रखो आप वन, वन रखोगे तो कितना आ जाएगा theta pi by eight. N की वैल्यू रखो टू, टू रखोगे तो कितना आ जाएगा थीटा पाई बाई फोर आ जाएगा, बस काफी है। नेक्स्ट इधर आ जाओ, है ना, उसके बाद तो एंगल बड़ा हो गया ना, फिर उसके बाद पाई फोर लास्ट लिमिट थी। इधर आ जाओ, कॉस एट थीटा बराबर हाफ, तो एट थीटा बराबर क्या हो जाएगा बताओ, two n pi plus minus alpha, यानी कि पाई बाई थ्री, सही है। तो थीटा बराबर कितना आ गया बताओ, टू एन पाई, तो क्या हो जाएगा एन पाई बाई फोर, है ना, क्या हो गया n pi by four plus minus pi by twenty four, आठ तीन चौबीस, ठीक है। इनको सॉल्व करो आप, एन की वैल्यू रखो चलो पहले जीरो, जीरो पे क्या आ रहा है थीटा की value plus minus pi by twenty four आएगी, लेकिन माइनस लेनी नहीं है अपने को, तो प्लस की ले लूं मैं सिर्फ pi by twenty four. Next n की वैल्यू वन रखो, वन रखोगे तो कितना आ जाएगा थीटा बराबर pi by four plus minus pi by twenty four, तो सॉल्व करोगे तो कितना आएगा six pi, six pi plus minus pi by twenty four. तो देखो सॉल्व करो कौन सा वाला, कोई लेना भी है नहीं लेना। सिक्स पाई प्लस पाई करोगे तो कितना आ जाएगा सेवन पाई बाई ट्वेंटी फोर, तो ये तो ले, ले सकते हो आराम से, क्योंकि कितना आ रहा है five pi by twenty four, तो ये आ गया six pi by twenty four, यानी कि दो आ रहे हैं यहां से, है ना, एक तो आ रहा है आपका five pi by twenty four और एक आ रहा है seven pi by twenty four. देखो थोड़ा सा ऊपर लिखते हैं, इसको मिटा दूं मैं, है ना, देखो यहां लिखा देता हूं उसको मैं, है ना, क्या आ गया देखो ये आ रहा है आपका थीटा बराबर n pi by four plus minus pi by twenty four, ठीक है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो एन के वैल्यू जीरो पे तो आ ही गया, वन पे बता रहा हूं मैं आपको, है ना, वन पे दो वैल्यू आ रही है थीटा की, एन इक्वल टू वन पे दो वैल्यू आ रही है, एक तो आ रही है वन रखेंगे तो ये आ जाएगा छह चौक चौबीस, छह और एक सात, तो seven pi by twenty four आ जाएगा, और दूसरा आ जाएगा five pi by twenty four, ठीक है। तो इनमें से कौन सी वैल्यू एक्सेप्ट कर सकते हैं अपन, सोचो आप, सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो ऊपर नीचे, तो सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा six pi by twenty four. तो कौन सी वैल्यू छोटी है, ये वाली छोटी है five pi by four twenty four, तो कौन सा ऑप्शन आ जाएगा बताओ, एक तो आ जाएगा फाइव पाई बाई ट्वेंटी फोर, दो तीन चार और बोलो पांच, तो नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितने होंगे इसका मतलब इसके बेटा पांच होंगे। तो आपको फिल क्या करना है इसमें फाइव, ठीक है। तो ये आपका था टेस्ट फाइव का सॉल्यूशन, इसको आप अच्छे से कर लें, ठीक है। बाकी अच्छे से जुड़े रहें, करते रहें। Thank you.
नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक मिश्रा टीम CLC. आज हम लोग बात करेंगे अल्कोहल फिनॉल ईथर की, ठीक है। तो अल्कोहल फिनॉल ईथर, पहला question, which is most acidic compound, ठीक है। सिंपल से एनसीईआरटी के लाइनों से उठाए गए क्वेश्चन है। Which is most acidic compound, plus I effect, ठीक है, प्लस आई एसिडिक स्ट्रेंथ के क्या होगा, डायरेक्ट इनवर्सली। प्लस आई जैसे जैसे बढ़ेगा एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होगा, कम होगा। तो सबसे अधिक एसिडिक कौन हो जाएगा, फर्स्ट। यहां देखो, देख रहे हो ना, इसमें प्लस आई कम है, एसिडिक स्ट्रेंथ इसकी सबसे ज्यादा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। देखो फिनॉल है ZnH2, वैसे एनसीईआरटी में फिनॉल जिंक डस्ट दे रखा है, उससे क्या बनेगा, बेंजीन। नॉर्मली बात सुन लो, Zn normal condition में H2O के साथ रिएक्शन नहीं करता है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो फिनॉल जिंक डस्ट ये क्या बन जाएगा, बेंजीन। Zn normal condition में H2O के साथ रिएक्शन नहीं करता है, तो बेंजीन ही बनेगा। अब O3 ZnH2O double bond काटा, O लगा दिया, ठीक है। तो आंसर इसमें कौन सा जाएगा, सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, एथेनॉल। एथेनॉल का डिहाइड्रेशन कर रहे हैं, ठीक है। CH3 CH2OH, dehydration करेंगे, यहां से OH और यहां से H, क्या आ जाएगा, CH2 double bond CH2। तो एसिटिक एसिड नहीं बनेगा, एथेन नहीं, क्या बन जाएगा, एथिलीन। बोलो, ठीक है। नेक्स्ट चलें, ठीक, next, which of the following compound will give iodoform test. ध्यान से सुनो, नॉर्मल जो बात है, आयोडोफॉर्म टेस्ट कौन देता है? C S three C double bond O, ये ग्रुप हो, या C S three C H O H, ये ग्रुप आ जाए, ये ग्रुप आ जाए तो क्या देगा? आयोडोफॉर्म टेस्ट। ये क्या देगा? आयोडोफॉर्म टेस्ट। ठीक है, तो देखो इधर ये कहां पे है, ये देख रहे हो, C S three C H O H C S three, देख रहे हो, तो ये ग्रुप आ गया, आ गया ना, तो आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा। ठीक है ना, C S three C O normal बात कर रहे हैं, और भी बहुत सारे हैं कि आयोडोफॉर्म टेस्ट कौन, उसका ऑक्सीडाइजिंग ग्रुप, लेकिन normal condition C S three C H O H C S three C O, JEE main में कई बार इस टाइप में क्वेश्चन किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट, ठीक है, the alcohol which easily react with concentrate HCl। ठीक है, तो ये किस पे डिपेंड करेगा? स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन, मतलब कौन तेजी से रिएक्शन देगा, थ्री डिग्री, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री, क्योंकि यहां कार्बोकैटायन आप बनाओगे टू डिग्री, यहां बनाओगे थ्री डिग्री, यहां बनाओगे वन डिग्री, यहां बनाओगे वन डिग्री, तो कौन सा कार्बोकैटायन अधिक स्टेबल होगा? थ्री डिग्री, तो थ्री डिग्री HCl के साथ सबसे तेज रिएक्शन करेगा। ठीक, बोलो नेक्स्ट चलें, देखो सही है, इसको रिएक्शन को लिखते हैं C S three C S two C S two O H concentrate H two S O four, क्या बन जाएगा? C S three C H double bond C H two. ठीक है ना, अब कह रहा है बी are to, तो यहाँ C S three C H B R C H two B R. IIT में क्वेश्चन पूछा गया, जानबूझ के उसी को कॉन्सेप्ट को आप तक पहुंचाने के लिए किया गया काम। एक बार अल्कोहलिक KOH use कर दे तो दोबारा अल्कोहलिक KOH नहीं, उससे स्ट्रॉन्ग बेस यूज करना होता है N N S to, ये काम आ चुका है। तो अल्कोहलिक KOH एक बार करोगे तो एच बी आर, फिर करोगे एच बी आर, क्या बन जाएगा? C S three C triple bond C H, क्या बन जाएगा? C S three C triple bond C H. तो आंसर क्या हो गया? फोर। ठीक है, सही है, सिक्स हो गया। Seven, alcohol of lower molecular weight, lower molecular weight methanol, ethanol, यही बात है। तो एथेनॉल वाटर में क्या होता है, सॉल्युबल होता है। क्लियर बात है, बोलो next. Which of the following compound, which of the following compound is oxidized to prepare methyl ethyl ketone, मतलब ये कुछ बन जाए मेथिल एथिल कीटोन, तो ये बनेगा किससे, C H three C H O H C H two C H three. बोलो किससे बन जाएगा, टू ब्यूटेनॉल। देख लो वन टू थ्री फोर, इसका ऑक्सीडेशन होगा, किसी से कर दो, पीसीसी से कर दो, पीडीसी से कर दो, सीआरओ थ्री से कर दो, किसी से कर दो। टू डिग्री अल्कोहल किसमें जाएगा, कीटोन में, तो इसमें आंसर क्या हो गया, थर्ड। बोलो केवल फोर से भी कर सकते हो, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, ठीक है, सही है। बोलो बेटा question number nine, the compound that undergo dehydration very easily, dehydration very easily का मतलब है stable carbocation. Dehydration very easily means stable carbocation. सबके स्ट्रक्चर लिखो, वहां O S two methyl one two three, यहां से निकाला, यहां क्या बन जाएगा, प्लस चार्ज, प्लस चार्ज बन गया कार्बोकैटायन। देख इसमें इथाइल अल्कोहल, यहां प्लस चार्ज नहीं, ब्यूटेनॉल टू ब्यूटेनॉल, यहां प्लस चार्ज नहीं, तो यही हो गया पहला। नाइन्थ का क्या हो गया, फर्स्ट। बोलो सही है, नाइन्थ का फर्स्ट। क्लियर। आपको क्या करना है बेटा, OH हटाना है, वहां प्लस चार्ज बनाना है। अब यहां देखो ये, ये सीक्वेंस है, लास्ट में major product of the reaction sequence shown, इस रिएक्शन सीक्वेंस में मेजर प्रोडक्ट बताना है लास्ट में। तो ये हो जाएगा C H three C H C H three M G C L plus और ये माइनस, ठीक है। अब ये है तो यहां माइनस और ये प्लस, तो C S three C H C S three, देखो C S two C S two O M G C L, अब माइनस और ये प्लस, तो यही H plus O H minus, तो ये यहाँ चला गया और ये बाहर, तो बन गया C S three C H C S three C S two C S two O H. First is correct answer. Clear cut बातें हैं, कोई उलझाऊ वाली बात नहीं करी, जैसे एग्जाम में आते हैं वैसे काम हो रहे हैं। नेक्स्ट चलें, ये देखो सिंपल एल्कोहल है, concentrate H two S O four, H two S O four क्या करेगा, वाटर बन गया, बोलो H two S O four है वाटर, और ये बेयर रिएजेंट क्या बना लेगा, ओ एच ओ एच, देख रहे हो सिमेट्री, क्या बन जाएगा, मीजो कंपाउंड। मीजो कंपाउंड क्या होता था, कम से कम दो कायरल कार्बन हो और कंपाउंड क्या हो, सिमेट्रिकल हो, वही क्या हो जाएगा बेटा, मीजो। क्लियर, बातों को एकदम साफ सुथरा रखते हैं अपने, हम्म, ठीक है। नेक्स्ट, एल्कोहल से हैलाइड, एनसीईआरटी की लाइन, अल्कोहल से हैलाइड बनाने का Best मेथड कौन सा है, वही डार्जन, R O H S O C L two R C L plus S O two plus S C L, S O two S C L gas से बाहर निकल जाएगी, इसलिए Best ही हुआ। ठीक, P H M G acid base reaction है, कोई भी एसिडिक हाइड्रोजन कंपाउंड होगा उसके साथ, जैसे इसमें तो ये नहीं, ये आ गया, ये ओ एच आ गया ना, तो माइनस और ये प्लस, प्लस और ये माइनस, क्या बन गया, बेंजीन बन गया भाई। आंसर क्या हो गया, सेकंड। बात सही है। नेक्स्ट, ठीक, ओ एस टू प्लस, अब ये रिंग खुलेगी, प्लस और ये माइनस, देखो चार की रिंग यहां ले गए क्योंकि तीन तीन छह अल्फा हाइड्रोजन, यहां चार ही आता है, तो रिंग खुली चार वाली किसमें, पांच में, पांच की खुल गई, ठीक है। और जहां ये लग रहा है वहीं सी एस थ्री आ गया ये, और यहीं ओ एच, वीडियो पॉज करके देख लेना, प्लस, और ये देखो कहां पे है, एक दो, दो कार्बन के बाद एक दो, एक दो, तीसरे पे है भाई, ठीक है ना, रुक जाओ, हम्म, रुक जाओ, ये है ओ एच टू प्लस हुआ, ये निकल गया, ये यहाँ ओ एच यहां प्लस, रुक जाओ, अब ये खुला, ये प्लस और ये माइनस, तो एक ये कार्बन हुआ, एक ये, बिल्कुल, तो दो कार्बन के बाद तो रिंग कितने की हो गई, पांच की, यहां हो गया ये एक दो, ठीक है ना, तो एक दो, दो कार्बन के बाद तो एक दो यहीं लगा दिया, ठीक है, और यहां क्या है ओ एच प्लस, सीधे क्या कर दिया डबल बॉन्ड ओ, ठीक है ना, एक दो कार्बन बाद लग गए एक दो, तो आंसर कौन सा हो गया फोर। देख लो पिनाकोल पिनाकोलोन रिएक्शन उसी की बात है बेटा। हम्म, इसको देखो, ठीक है, इसको कैसे लिख लो, ऐसे लिख सकते हो, रीअरेंजमेंट कर दिया, माइनस एच प्लस कर दिया। देखो बेटा बोलो सही है, तो कौन सा आंसर हो गया सेकंड। देख लो H plus ले गए, ओ एच टू प्लस, इसको ऐसे कर लिया, इसको ऐसे लिख दे, कोई दिक्कत नहीं। क्रॉस रेजोनेंस था, किसमें आ गया सिंपल में, माइनस एच प्लस लिया। चले हम्म, इसका देख लो, एक एक की बात करते हैं। अगर यहाँ एच टू ओ किया तो यहाँ ए जो बन जाएगा वो कुछ यूं बनेगा, यहाँ प्लस चार्ज ये रीअरेंजमेंट करके वन डिग्री किसमें गया, थ्री डिग्री में, यहां बन गया यूं। A L two O three कोई रीअरेंजमेंट नहीं, बोलो यहां रीअरेंजमेंट करके ओ एच टू, यहां प्लस किसमें जाएगा थ्री डिग्री में, प्लस माइनस एच प्लस, ये बने। अब गिन लो, बारह, twenty four, four, twenty eight, twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one, thirty two, thirty three, thirty four, thirty five, क्या हो गया आंसर सिक्सटीन। हाँ देख लो आ गया, आराम से कर लोगे। नेक्स्ट ये देखो, टोसिल क्लोराइड, ये देख रहे हो ना, Cl है, यहां से H निकाल दिया, क्या बन गया CH2 CH3, यहां क्या हो गया OTS CH3H CH3H हो गया, ठीक है। देखो तो TS O T TSC निकल गया तो क्या बन गया OTS, तो कौन सा आंसर आया, सेकेंड। OTS वही चीज है, टोसिल ब्रोसिल नोसिल याद करो, OTS good leaving group निकल गया ना। चलो नेक्स्ट, हम्म ओरिएंटेशन वाली बात याद करो। When benzene ring has activating group, जब बेंजीन रिंग पर एक्टिवेटिंग ग्रुप लगा होगा, सक्रियकारी समूह लगे होंगे, तो इलेक्ट्रोफाइल ऑर्थोपैरा पे जाएगा। अगर दो एक्टिवेटिंग लगे होंगे तो किसके अकॉर्डिंग, स्ट्रॉन्ग एक्टिवेटिंग, OH और CH3 में कौन स्ट्रॉन्ग है, OH, तो इसी के यहां लग गया ऑर्थो पे, क्योंकि पैरा क्या है, ब्लॉक है। आंसर क्या हो गया, फर्स्ट, ठीक है। Next, dehydration, most reactive towards acid catalysed dehydration is, ठीक है, यहां से देखो निकल ही नहीं सकता, ये डबल बॉन्ड से OH निकल ही नहीं सकता। यहां देखो क्रॉस रेजोनेंस टाइप की बात आएगी, देखो इधर रेजोनेंस ही नहीं है, और ये देखो जब निकाला तो यहां देखो double single double single plus, answer क्या हो गया, थर्ड, ठीक है, ठीक है। Lucas reagent, Lucas reagent, Lucas anhydrous, सीधे anhydrous ZnCl2 plus concentrate HCl, इसी को क्या कहते हैं बेटा, लुकास रिएजेंट। ये वो रिएक्शन है जो बेसिक नेचर को शो करता है। ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सा लुकास टेस्ट फास्टेस्ट देगा, एक तो ये बात हो गई, थ्री डिग्री टू डिग्री one degree, कौन सेकेंडों में देगा, तो थ्री डिग्री से अधिक स्टेबल जो कार्बोकैटायन है, इसमें एल्कोहल की R O H Z N C L two concentrate H C L के साथ जो रिएक्शन, जो व्हाइट पीपीटी देगा ये, वो किस रिएक्शन को शो करेगा, बेसिक नेचर को शो करेगा, ठीक है। नेक्स्ट यहां आ जाओ, एनसीईआरटी हम बता रहे हैं कहां का है, एल्कोहल फिनॉल ईथर सबसे लास्ट रिएक्शन जो क्वेश्चन दिए होते हैं उसके सबसे लास्ट में H plus B R minus, यही सीधे ये उठ के आएंगे सीधा क्वेश्चन, JEE मेन में भी ध्यान रखना, सीधे OH2 प्लस, तो यहां क्या हो गया C H three C H C H three C H plus C H three, two degree है, किसमें जाएगा, बोलो कौन सा आंसर आ गया? आंसर कौन सा आ गया बेटा? थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट चलें। क्यूनॉल, एनसीईआरटी की बात अगर जो करी रखी जाए तो तीन है, ध्यान रखना। कैटिकॉल अगल बगल OH, रिसोर्सिनॉल एक OH ऊपर दूसरा मेटा पे, और क्यूनॉल, कुछ इस टाइप की बात हो गई। पहले तो ये सब बातें ध्यान रखना, देखो पेपर वहीं से आना है, सीधे आपसे पूछ सकता है कि कैटिकॉल का, क्यूनॉल का, रिसोर्सिनॉल का किसी का आईयूपीएसी नेम पूछ ले, कोई रिएक्शन दे दे, तो इसमें कितने हो जाएंगे? दो। ठीक है, हम्म, इधर आ जाओ, देखो इसमें क्या है, HI के साथ रिएक्शन है, देख रहे हो, HI के साथ रिएक्शन है और वो रिएक्शन है ईथर की, देख रहे हो। तो इसमें ध्यान रखना, बड़े वाले का अल्कोहल, छोटे वाले का आयोडाइड, लेकिन अगर O से टर्सरी जुड़ा हो या कोई बेंजिल इस टाइप से भी मामला लगा हो, बेंजीन CH2, तो ये कौन सी रिएक्शन देगा? SN1, मतलब H plus I minus, ये इसके साथ इसके साथ चला गया तो CH3I और इसमें एक साथ में बनता और CH3OH, तो वो इसमें ऑप्शन में है नहीं, तो आंसर कौन सा हो गया? थर्ड। ठीक है, ठीक है, बोलो फिर वही HI के साथ, और ये जो C2H5 बड़े वाले का अल्कोहल, प्योर एनसीईआरटी के जिसमें मैकेनिज्म लिख रखी है, इसमें क्या क्या पूछ सकता है आप ये भी ध्यान रखना कि कौन सी रिएक्शन है ये SN2, क्योंकि हाँ पहली बात रिएक्टिविटी तो सबसे तेज होता है HI, HBr, फिर HCl, क्योंकि HI, HBr sufficient acidic होते हैं तो सबसे तेज ये कर लेगा। ईथर की रिएक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दूसरी ये रिएक्शन ही दे के पूछ ले कौन सी होगी, तो I minus good nucleophile, so I minus attack from where steric hindrance is less, means कौन सी रिएक्शन हो गई SN2, ये पूछ ले, और प्रोडक्ट की बात हो गई है। ठीक है, कार्बिनॉल, कार्बिनॉल किसे कहते हैं? डिराइव्ड नेम जब आपने किया होगा, मेथेनॉल को क्या कहते हैं? कार्बिनॉल। मेथेनॉल को क्या कहते हैं? कार्बिनॉल। ठीक, ये आंसर हो गया। कौन सा 2 डिग्री अल्कोहल है? अगर OH जिस कार्बन से है वो दो कार्बन से अटैच हो तो 2 डिग्री, एक से है तो 1 डिग्री, तीन से है तो 3 डिग्री। तो अल्कोहल जिस कार्बन से वो कितने से अटैच है? 2 से, तो क्या हो गया? 2 डिग्री। ठीक, Hmm, the isomer alcohol which has a chiral atom, butyl alcohol, एक दो तीन होगा, नहीं है ना, कायरल नहीं है। आइसो, आइसो ब्यूटाइल ये भी नहीं है। Secondary butyl C H three C H O H C H two C H three, यही हो गया, देख लो। सेकेंडरी ब्यूटाइल अल्कोहल, टर्सरी में भी नहीं है, टर्सरी ये है, इसमें भी कोई कायरल नहीं है, तो आंसर कौन सा हो गया, थर्ड। बोलो, यहां देखो H plus ले गया, बैलेंस पेपर कुछ नॉर्मल जैसे JEE मेन में आते हैं उसी टाइप की बात करी गई भाई। JEE मेन में आइसोटोप पूछ लिया, तो इसलिए अपनों में हर चीज को कि बच्चा ये ना कभी आपको ना हवा में उड़ना है ना जमीन पे, दोनों बैलेंस रखना अपने आप को, तो ही मजा हो पाएगा जीवन में। इधर देखो ये हो गया प्लस, इसको हम लिख लें ऐसे, कोई दिक्कत, रीअरेंजमेंट करके प्लस, अब पांच की रिंग किसमें खुलेगी, छह में, माइनस एच प्लस, बोलो बन गया। तो कौन सा आंसर आएगा बेटा, फर्स्ट। सही है, देख लो, वीडियो पॉज करके आराम से देखो। हाँ ये भी इसमें अल्फा एच पूछ रखा है, देखो यहां H plus और ये यहां बन गया ए यू बन गया, यहां वन डिग्री प्लस रीअरेंजमेंट हुआ ये एक एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, ये बन गया। यहां ओ एच टू प्लस, ठीक है, ये यहां गया तो यहां गया तो ये प्लस, ठीक है ना, यहीं से H plus निकाल लो, देखो क्या बन रहा है, तीन तीन छह तीन नौ, नौ तीन बारह, दो चौदह, तीन सत्रह, दो उन्नीस, कौन सा आंसर हो गया, थर्ड। देख लो ट्वेंटी नाइन हो गया, देख लो, गिन लो, सीधी बात कर रहे हैं अपने, हो गया बेटा है।
ये पूछ रखा है तो सुनो, H plus heat, यहाँ कंसंट्रेटेड H2SO4 heat दे देता है, H3PO4 heat देता है, कोई भी आंसर होता है तो H plus heat, ठीक है ना भाई। OH2 plus हुआ, माइनस H2 निकाला, प्लस माइनस H plus, तो आंसर क्या हो गया सेकंड। कौन सा वन डिग्री एल्कोहल को एल्डिहाइड में बदलता है? PCC। KNO4 acid में, K2Cr2 7 acid में, तो PCC one degree alcohol को किसमें चेंज करता है? एल्डिहाइड में, ठीक है ना। यहां देखो शानदार क्वेश्चन, यहां देखो CH3 H O N A और यहां क्या हो गया PH। अब यहां सीधे निकाल दो NaI। इस यही वो रिएक्शन है जिसमें रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, बोलो ठीक है मिटाए। Pinacol pinacolone reaction, H plus ले जाओ, यहां क्या होगा OH2 plus, ठीक है, PH PH है ना, CH3 यहां कर लेते हैं, PH है, C PH है, OH है, CH3 है, CH3 है और यहां OH है। H plus किसके पास ले जाओगे? PH के पास, PH C PH plus CH3 CH3 OH। देखो तो PH C PH CH3 C plus CH3 OH minus H plus, तो PH C PH CH3 CO CH3। तो PH C PH CH3 देखते हैं कौन सा आंसर है। पहले इसको मिटा दे, ये देख लिया, वीडियो पॉज करके देख लो पहले। हम्म हम्म PH C PH three उधर गया तो यही आंसर हो गया पहला ही, ठीक है। बोलो हो गया बेटा। नेक्स्ट आते हैं, हाँ बहुत famous reaction Reimer Tiemann reaction. When phenol react with CHCl3 NaOH then salicylaldehyde is form. बोलो ठीक है ना, राइमर टीमन। इसमें अटैकिंग स्पीसीज क्या है? डाइक्लोरोकार्बीन। ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। हाँ अगर कोई पूछे कि अगर NaOH की जगह पे KOH use कर दें तो पैरा प्रोडक्ट के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। हर बात को देखो राइमर, इसमें देखो कौन इलेक्ट्रोफाइल है, CCl2, CHCl3, क्योंकि ये पूछता है NaOH क्या बन गया CCl2 plus NaCl plus H2O, तो अटैकिंग स्पीसीज यही है।
बोलो, ये देखो कोल्बे रिएक्शन, क्या है ये? कोल्बे रिएक्शन, ठीक है। यहां देखो, यहां बन जाएगा OH COOH और ये वही एस्प्रीन, तो इसके साथ रिएक्शन करके यहां हो जाएगा O C O C S three, तो यहां क्या हो जाएगा C O H, O C O C S three, ये बन गया, ये आंसर हो गया थर्ड, 36 का थर्ड, ठीक है। इसी को क्या कहते हैं? एस्प्रीन, टू एसिटॉक्सी बेंजोइक एसिड, इसका जो नाम है क्या है बेटा? Two acetoxy benzoic acid, clear. और यह एस्प्रीन एंटीपायरेटिक एनाल्जेसिक मींस दर्द और बुखार दोनों से क्या करता है? आराम देता है, सही है? बोलो clear. 37 ketone, 2 degree alcohol convert into ketone, 2 degree alcohol होगा, वही क्रोमिक एसिड, सब एनसीईआरटी, CrO3, हमने कुछ भी आलतू फालतू काम नहीं, ओनली ओनली एनसीईआरटी। CrO3 2 degree alcohol किसमें गया? कीटोन में। और CrO3, हाँ CrO3 H plus तो भी कीटोन में, लेकिन 1 डिग्री अल्कोहल होता CrO3 होता तो एल्डिहाइड, और CrO3 H plus होता तो एसिड। विलियम्स, हेलो इधर देखो, विलियमसन 3 डिग्री तो एल्कीन में चला जाएगा, ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल, CS3 इसमें है नहीं, विलियमसन ये बना सकता है, तो CS3 C CS3 पहले O C CS3 CS3 CS3, answer कौन सा हो गया? थर्ड, 38 थर्ड, सही है? बोलो, इस 3 डिग्री हैलाइड बेस के साथ क्या बना देगा? एल्कीन। हाँ, विलियमसन सिंथेसिस, सुनो, इसको तो निकाल नहीं सकते डबल बॉन्ड से Br, इसको निकाल नहीं सकते, हमें ये बनाना है, हम्म, ये, ये अपना कर सकते हैं, ये अटैच कर दोगे तो ये Br निकला, तो double bond O C S double bond C S two, कौन सा आंसर हो गया? थर्ड। डबल बॉन्ड बेंजीन से BrCl निकाला नहीं जा सकता, एनसीईआरटी में इसके चार रीजन मेन सबसे famous partial double bond character, bond length वाली बात हुई है। बोलो क्लियर है? नेक्स्ट, नेक्स्ट थर्ड 40, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट RMgX के साथ रिएक्शन, SN2 reaction होगी, क्या होगी? SN2 reaction, SN2 जहां स्टेरिक हिंड्रेंस कम है तो क्या हो जाएगा? A B C। बोलो सही है?
41, हेलो, इसको ऐसे घुमाओ, प्लस और ये माइनस, हाइड्रोलिसिस है तो यहां हो गया, रुक जाओ, ये प्लस माइनस किया तो यही हो जाएगा ओ एच, ये इसको दिया, ये टूट गया तो यहाँ क्या बन गया कीटोन, और प्लस ये क्या है, ये टॉटोमराइज हुआ एल्डिहाइड। कौन सा बन गया, कीटोन और aldehyde. Second answer 41 second. Clear? बोलो बेटा। 42, हम्म, देखो इधर बड़े वाले का अल्कोहल ओ और सी एच थ्री आई, यहां से ओ एच निकाल नहीं सकते तो एक्स की वैल्यू जो आ गई वो क्या आ गई 1, यहां O H C H three I, लेकिन यहां से एच टू ओ निकाल के फिर यहाँ क्या एच आई यूज करोगे क्या आ जाएगा आई, ठीक है। यहाँ बेंजीन में कुछ नहीं है, ये बेंजीन नहीं है, ठीक है, आई, तो वाई की वैल्यू क्या आ गई 2, तो एक्स प्लस वाई जोड़ दोगे क्या आ जाएगा 3। बोलो क्लियर है? तो यहाँ क्या कर देंगे 3 आ गया। बोलो तो आंसर अपना आ गया 3। 3 कौन से में है, यहां है, ठीक है। मिटाए एकदम बात को बेटा, हेलो नॉर्मल सेट काम। 43, इधर देखो सबके वैसे तोड़ा इसको, माइनस और ये प्लस, माइनस ये प्लस, ऐसे ये भी टूट जाएगा, माइनस और प्लस, माइनस और ये प्लस, माइनस ये प्लस, माइनस ये प्लस। एक किसी को उठा लो, इसको उठा लेते हैं, सी एच टू, दो प्लस है, H plus O H minus, तो यही क्या आ जाएगा O H O H C H two O, ऐसे कितने हो जाएंगे 3, तो S C H O. Answer क्या हो जाएगा सेकंड। अब इसको ले लोगे, इसको ले लोगे, वही बात है। अरे बात समझ रहे, माइनस मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है ऑक्सीजन तो माइनस, दूसरे वाले प्लस, माइनस दूसरे वाले प्लस। या C S C L three K O H, शानदार क्वेश्चन। एसिड बेस की रिएक्शन, पहले C S C L three K O H reaction करके क्या बना लेगा, C C L two plus K C L plus H two O. अब यहाँ सी सी एल ये हुआ, और एसिडिक हाइड्रोजन है तो यहाँ क्या आ गया माइनस। देख लो इसने इलेक्ट्रॉन इसको दिया, ये बॉन्ड इधर और ये इधर, देखो A double single double single double single, कितने रिंग बन गई 6, और यहाँ क्या आ गया बेंजीन। आंसर कौन सा हो जाएगा सेकंड। बोलो, वीडियो पॉज करो, आराम से देखो, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है। बोलो भाई 45, इधर देखो, यहां रिएक्शन हो सकता है, नहीं होगा, यहां रिएक्शन हो सकता है, नहीं, यहां हो जाएगा OH, यहां हो जाएगा OH, कितने हो जाएंगे आंसर 2। ठीक है भाई, ऐसे कोई कहे कि बेंजीन है, यहां O benzene है, हाँ? HI के साथ no reaction, hydrolysis no reaction, समझ गए। अब है न्यूमेरिक रिस्पॉन्स वाले क्वेश्चन, जैसे रिसोर्सिनॉल है, कहा ना रिसोर्सिनॉल क्या बनेगा, यही होगा। पूरी एनसीईआरटी को अपने चाह आप तक पहुंचाना, कितने हो जाएंगे दो एच, ठीक है, आंसर कितने हो गए दो। नेक्स्ट, हम्म, आयोडोफॉर्म, आयोडोफॉर्म वही जिसमें ये ग्रुप आ जाए C S three C H O H या C S three C O, तो ये आ गया यूं, इसको देखो ऐसे लिख लो C S three C H O H H, ठीक है ना। तो इसमें आंसर ये देगा नहीं, ग्लिसरॉल देगा नहीं, ये देगा नहीं, तो आंसर क्या हो गया दो। सेकंड का आंसर क्या हो गया टू। मिटाए, कौन देगा, मतलब C S three C H O H और ये सी बात, ठीक। इधर देखो एक्स एच आई, तो यहां हो गया बड़े वाले का अल्कोहल, यहां ओ एच ओ एच, अभी टू एच आई यूज हुआ बस, यहां आई, आई अगल बगल होता है तो क्या हो जाता है आई टू, तो ये हो गया C S two double one C S two, यहाँ टू एच आई फिर यूज कर लिया, आई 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 टू, फिर एच आई यूज कर लो एक, और यहाँ एच आई यूज कर लो एक, तो एक दो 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 चार बोलो, और दो छह, आंसर कितने आ गए सिक्स, बोलो आंसर कितने आ गए सिक्स। फोर्थ, कौन एथेनॉल से अधिक एसिडिक है? सिंपल, तो एथेनॉल से अधिक एक तो हो गया मेथेनॉल, प्लस आई एक हो गया फिनॉल, ये तो प्लस आई अधिक हो गया तो कम होगा, ये भी कम होगा, ये एक ये हो गया, तो आंसर क्या हो गया थ्री। ठीक है भाई, फिनॉल रेजोनेंस है तो एथेनॉल से अधिक होगा, और उसमें फिर पिना को ओ एच टू प्लस यहां ये आ गया, माइनस और ये प्लस, कितने की रिंग, छह की रिंग, ये पांच की रिंग, और यहाँ OH प्लस माइनस H plus. बोलो ये तो हो गया आपका प्रोडक्ट। अब क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि number of COH group in major products zero, कोई भी इसमें सीओएच प्रेजेंट नहीं है। कीटोन होता तो अपने मान लेते एक, ठीक है, सही है। नंबर ऑफ सीओएच ग्रुप क्या हो गया, जीरो। नेक्स्ट, हाँ L I L H four, L I L H four किसको इसको करेगा, इसको कर देगा OH, इसको कर दिया C H two O H, इसको कर दिया C H two O H, इसको कर दिया OH। तो एक दो तीन, सिक्स का आंसर क्या हो गया, थ्री। बोलो क्लियर है। सेवन, ये देखो ये गया एल्डिहाइड, ये एसिड, ये तो ट्वाइस एच सी एच ओ और एक एच सी डबल ओ एच, तो आंसर क्या हो गया एक। सेवन, देख लो भाई ये एक तरफ से हुआ तो एल्डिहाइड, ये दोनों तरफ से हो गया तो एसिड, ये एक तरफ से तो एच सी ओ एच पूछा है तो आंसर क्या हो गया एक। सेवन का आंसर एक। नेक्स्ट, इसको मिटा दे पहले। बढ़िया काम, एकदम सिस्टमेटिक काम को हर रिएक्शन आ रही है। पीसीसी के द्वारा कौन एल्डिहाइड, मतलब how many compound gives aldehyde on oxidation. One degree alcohol aldehyde देगा, टू डिग्री कीटोन ये नहीं देगा एल्डिहाइड, ये नहीं देगा, ये एल्डिहाइड दे देगा, ये दे देगा, ये तो कीटोन नहीं देगा, तो आंसर क्या हो गया दो। बोलो बेटा है। ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म अनसिमेट्रिकल है, n equal to क्या है टू, टू की पावर टू क्या आ गया फोर। बोलो अनसिमेट्रिकल है, टू की पावर टू फोर। हम्म यहां देखो H plus, ठीक है, पांच करेंगे माइनस और ये प्लस, किसमें खुली छह में, देख रहे हो, दिख रहा है। तो पूछा है कि प्रोडक्ट में डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन कितना आ जाएगा four. Degree of unsaturation equal to number of double bond plus number of ring plus two into number of triple bond. Double bond कितने हैं तीन, रिंग कितना है एक, चार। टेंथ हो गया बेटा है।
आराम से बेटा चीजों को ऐसे समझो, हम्म ठीक है। H plus heat, O H two plus plus one degree किसमें गया, थ्री डिग्री, यही तीन तीन छह तीन नौ तीन बारह, बोलो सही है। ये है एच आई कंज्यूम, दोनों तरफ बेंजीन है, कितने एच आई कंज्यूम होंगे, जीरो। कितने एच आई कंज्यूम, जीरो। ये देखो एच आई एक्सेस, ये देखो C H two I C H I C H two I, I two निकल गया, C H two I C H double bond C H two, फिर H I C H two I C H I C H three, फिर आई टू निकल गया, C H two double bond C H H I, कितने आ गए, वन। पूरा लिख दिया सोल्यूशन। अगल बगल अगर आई होता है तो वहां से क्या निकाल देते हैं, आई टू, ठीक है ठीक है। ये है C H three hydroboration oxidation, C H double bond C H O H, tautomerize C H three C H two C O H. Ketone है कोई नहीं है, एल्डिहाइड होता तो एक। कीटोन इसमें कितने हैं, जीरो। बोलो बोलो, अरे बेटा सही है, देखो एकदम कौन सा। अब कईयों बार तो ये क्वेश्चन सीधे प्रोडक्ट में आए, अब थोड़ा सा इसमें आपको बता दिया गया कैसे करना है, ठीक। फिनॉल जिंक डस्ट पहले था, जेड बताया था जेड एन वाटर के साथ रिएक्शन नॉर्मली नहीं करता तो भी वही बनेगा, जिंक डस्ट है तो भी वही बनेगा क्या, बेंजीन। अब इसमें डीयू पूछा है तो कितने डबल बॉन्ड है, तीन, रिंग कितने, एक, क्या आ गया, चार, ठीक है। तो डीयू इसमें कितने हुए, चार, ठीक है। तो ये आपका एक पूरा प्रॉपर बात हो गई सिक्सटी क्वेश्चन के, पूरी प्योर एनसीईआरटी की बात थी। JEE मेन इसमें बहुत अच्छा काम हो सकता है आपका, ठीक है। क्वेश्चन सीधे फंस सकते हैं क्योंकि एनसीईआरटी की लाइनों से उठाए गए हैं। तो कर लोगे काम तो टेस्ट जाहिर सी बात है अच्छा हुआ होगा, इसको कॉन्फिडेंस बूस्टअप करो और अच्छे से, और सबको JEE मेन के लिए Best ऑफ लक। ठीक है, thank you.